तो आज के लेक्चर के अंदर हम डिस्कस करेंगे Raoult's law for non volatile solute. देखो, इससे पहले हम Raoult's law for volatile solute discuss कर चुके हैं कि अगर हमारा solute भी और हमारा सॉल्वेंट भी दोनों ही क्या हो, दोनों ही वोलेटाइल हो। अगर दोनों ही वोलेटाइल हो, दोनों को क्या करोगे, मिक्स करोगे। मिक्स करने पे जो चेंजेस आएंगे वो हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है। इस लेक्चर के अंदर हम करेंगे Raoult's law for non volatile solute. मतलब जो हमारा अगर सॉल्वेंट है, सॉल्वेंट तो क्या होगा हमारा, वोलेटाइल होगा। सॉल्वेंट क्या होगा हमारा, वोलेटाइल होगा। बट जो हमारा solute है, solute क्या होगा हमारा, वो हमारा नॉन वोलेटाइल होगा, ठीक है। आप इसको ऐसे भी समझ सकते हो। Let's say कि मेरे पास एक कंटेनर के अंदर या फिर एक मैंने मैंने मैनोमीटर लिया हुआ है। मैनोमीटर क्या ऑपरेटर्स होता है जिससे हम vapour pressure को कैलकुलेट करते हैं, उसको एक्सपेरिमेंटल हम वैल्यूज आती है वहाँ पे हमारी, ठीक है। तो जो मैनोमीटर है, मैनोमीटर के अंदर मैंने पहले वाटर लिया हुआ है, प्योर वाटर है, तो प्योर वाटर का कुछ ना कुछ क्या होगा, vapour pressure होगा। प्योर वाटर का कुछ ना कुछ vapour pressure होगा, ठीक है। अब मैंने क्या किया, मैंने उसके अंदर कोई भी जो है सॉलिड solute ऐड कर दिया। Let's say कि मैंने उसके अंदर शुगर को ऐड कर दिया। मैं शुगर ऐड करूँ, यूरिया ऐड करूँ, जो भी आप एन कुछ मर्जी ऐड कर लो, सॉलिड होना चाहिए वो। मैंने उसके अंदर वो ऐड कर दिया। अब देखो, वो ऐड करने से क्या होगा, जो हमारा ऑलरेडी vapour pressure है, जो पहले vapour pressure था, वो कम होगा, वो ज़्यादा हो जाएगा, या फिर वो उसमें कोई भी चेंज नहीं आएगा। Let's say कि पहले जो हमारा vapour pressure था प्योर वाटर का वो हंड्रेड था, मतलब हंड्रेड मिलीमीटर ऑफ मरकरी ले लो, ठीक है। सो, जैसे ही हमने उसके अंदर सॉलिड solute ऐड किया तो vapour pressure क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। Vapour pressure क्या हो जाएगा, हंड्रेड नहीं रहेगा, अब हंड्रेड से क्या होगा, कम होगा। तो इस लेक्चर के अंदर हम यही देखेंगे कि जो हमारा जो vapour pressure है वो हंड्रेड से क्या हो गया, कम हो गया। क्यों हुआ, उसके पीछे रीज़न क्या था और कितना कम हुआ, कैसे हम कैलकुलेट करेंगे, वो भी हम इस लेक्चर के अंदर हम डिस्कस करेंगे। इसी को ही हम बोलते हैं relative lowering in vapour pressure, कि lowering in vapour pressure, vapour pressure क्या हो गया हमारा, कम हो गया, ठीक है। तो इसको हम Raoult's law for non volatile solute भी बोलते हैं और हम इसको relative lowering in vapour pressure भी बोलते हैं। और इसमें हम एक और कंसेप्ट करेंगे, वो है हमारी colligative properties. हाँ जी, आपने पहली बार सुना होगा ये टर्म, colligative properties क्या होती हैं। Uh, मैं भी अब आपको एक्सप्लेन करूंगा कि colligative properties क्या होती हैं। हमारे सिलेबस में, हमारे चैप्टर के अंदर चार colligative properties हैं। उनमें से जो हमारी फर्स्ट colligative property है वो है ये relative lowering in vapour pressure. Clear? मतलब जो हम आज क्या करेंगे, colligative property देखेंगे कि होती क्या है colligative property, उसकी फर्स्ट प्रॉपर्टी को डिस्कस भी करेंगे, Raoult's law for non volatile solute भी पढ़ेंगे और relative lowering in vapour pressure भी पढ़ेंगे, ठीक है। सारे ही सेम है, सारा बिल्कुल सेम है, बस नाम अलग अलग है। Raoult's law ने ही दिया था Raoult's law for non volatile solute, इसी को हम बोलते हैं relative lowering in vapour pressure, और ये हमारी colligative property भी है। Clear? So hello guys, welcome back to our channel. So let get started with our new topic.
तो सबसे पहले हम करेंगे colligative properties क्या होती है। मैं आपको बताऊंगा कि colligative properties क्या होती हैं, उसकी कंडीशंस क्या है और कितनी हमारी colligative properties हैं। उनमें से मैंने आपको पहले बता दिया कि जो फर्स्ट colligative property है that is relative lowering in vapour pressure, वो हम इस लेक्चर के अंदर पूरी डिस्कस भी करेंगे। क्लियर? तो सबसे पहले colligative properties, colligative properties देखो, colligative properties पहले मैं आपको आ, बता देता हूँ, एग्जाम्पल से देखिए बता देता हूँ तब आपको बिल्कुल समझ आ जाएगा। colligative properties वो प्रॉपर्टीज होती हैं जो अमाउंट ऑफ solute के ऊपर डिपेंड करती हैं, जो क्या हो गया, अमाउंट ऑफ solute के ऊपर डिपेंड करेंगी, जो नेचर के ऊपर डिपेंड नहीं करेंगी, solute के नेचर के ऊपर डिपेंड नहीं करेंगी। मेरे को पता है आपको समझ नहीं आया, मैं आपको एग्जांपल देता हूँ। देखो let's say कि जब जैसे मैंने पहले एग्जांपल लिया था कि मेरे पास मैनोमीटर के अंदर क्या है, वाटर है। वाटर का खुद ना खुद का क्या होगा, कुछ ना कुछ प्रेशर होगा, खुद का क्या होगा, कुछ ना कुछ vapour pressure होगा, ठीक है। मैंने उसके अंदर solute ऐड कर दिया, जो solute था मेरा वो सॉलिड फॉर्म में था। Let's say कि मैंने उसके अंदर शुगर को ऐड कर दिया। अब शुगर को ऐड करने पे क्या होगा, vapour pressure कम होगा। वो मैं आपको बताऊंगा कि vapour pressure क्यों कम होगा। अभी मान लो कि vapour pressure क्या होगा हमारा, कम होगा, ठीक है। अब vapour pressure हमारा कम हो गया, let's say कि पहले हंड्रेड था अब एट्टी हो गया, पहले कितना था हंड्रेड था, अब कितना हो गया एट्टी हो गया, ठीक। अब देखो मैं जितना ज़्यादा उसके अंदर शुगर को ऐड करूंगा, मैं जितना ज़्यादा क्या करूंगा उसके अंदर शुगर को ऐड करूंगा, उतना ज़्यादा vapour pressure क्या होएगा हमारा, कम होता जाएगा। जितना ज़्यादा मैं शुगर को ऐड करूंगा उतना ज़्यादा vapour pressure क्या होगा, कम होगा, ठीक है। Let's say कि पहले मैंने टेन ग्राम ऐड किया था तो vapour pressure क्या हो गया, हंड्रेड से एट्टी आ गया। अब मैं twenty gram thirty gram add करूंगा तो vapour pressure मेरा उतना ही क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। vapour pressure उतना ही क्या होगा मेरा, कम हो जाएगा, ठीक है। अब देखो यही मैं आपको बोल रहा हूँ, पहले मैंने क्या ऐड किया, मैंने शुगर को ऐड किया, मैंने क्या ऐड किया, शुगर को ऐड किया। अब देखो अगर मैं उसकी जगह यूरिया को ऐड करता हूँ, अगर मैं उसकी जगह किसको ऐड करता हूँ, यूरिया को ऐड करता हूँ, यूरिया को ऐड करने पे क्या होगा, सेम वही vapour pressure होगा, मतलब कितना रहेगा, एट्टी रहेगा। और अगर मैं और यूरिया को ऐड करता रहता हूँ तो vapour pressure और क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, ठीक है। तो यही हमारी colligative properties हैं जो हमारे नेचर के ऊपर डिपेंड नहीं करती। डजेंट मैटर कि मैंने शुगर लिया या फिर मैंने यूरिया को लिया है, vapour pressure क्या होगा, कम होगा, ठीक है। ये किसके ऊपर डिपेंड करते हैं, अमाउंट ऑफ solute के ऊपर डिपेंड करती है, क्योंकि मैंने कितना ज़्यादा लिया है, जितना मैं ज़्यादा लूंगा उतना vapour pressure क्या होगा, कम होगा। जितना मैं ज़्यादा लूंगा उतना vapour pressure क्या होगा, कम होगा। तो नेचर के ऊपर डिपेंड नहीं करती कि मैंने शुगर लिया है, मैंने NaCl लिया है, या फिर मैंने यूरिया लिया है, या फिर मैंने कोई और सॉलिड solute को लिया है, ठीक है। हर केस में क्या होगा, vapour pressure डिक्रीज होगा। किसके ऊपर डिपेंड करेगा, ये डिपेंड करेगा कि जो हमने जो जो भी हमने सॉलिड solute लिया वो कितना ज़्यादा लिया, उसकी क्वांटिटी कितनी है, वो उसके ऊपर डिपेंड करेगा, नेचर के ऊपर डिपेंड नहीं करेगा। क्लियर? देखो colligative properties क्या होती हैं। पहली बात तो जो colligative properties है इसके अंदर हम बात करेंगे जो हमारा सॉल्यूशन है, जो हमारा सॉल्यूशन है वो सॉल्यूशन कैसा होगा हमारा, वो होगा हमारा सॉलिड इन लिक्विड, जो हमारा सॉल्यूशन है वो कैसा होगा, हमारा सॉलिड इन लिक्विड, ठीक है। यही Raoult's law की बात कर रहे हैं, Raoult's law for non volatile solute, कि जो हमारा सॉल्वेंट है, सॉल्वेंट तो क्या होगा, वो लिक्विड होगा। सॉल्वेंट कैसा होगा, लिक्विड होगा। बट जो हमारा solute है, जो हमारे solute पार्टिकल्स हैं वो क्या होंगे, सॉलिड होंगे। solute पार्टिकल्स क्या होंगे हमारे, सॉलिड होंगे। तो colligative properties में हम सॉल्यूशन, वो सॉल्यूशन लेंगे जहां पे जो हमारा जो solute है, solute सॉलिड होगा और जो सॉल्वेंट है, सॉल्वेंट क्या होगा हमारा, लिक्विड होगा। क्लियर। तो colligative properties पहले मैं आपको बताता हूँ कि होती क्या है। दोज प्रॉपर्टीज, साथ साथ आपने नोट करते चलना है। Those properties of dilute solution, those properties of dilute solution which depend upon amount of solute particles, amount of solute particles and independent upon, and independent upon nature of solute particles, and independent upon nature of solute particles. ये वो प्रॉपर्टीज होंगी जो अमाउंट के ऊपर डिपेंड करेंगी और जो नेचर के ऊपर क्या होंगी, इंडिपेंडेंट होंगी। डजेंट मैटर मैं शुगर लूँ या यूरिया लूँ या फिर NaCl लूँ, हर केस में रिजल्ट क्या होगा, रिजल्ट सेम आएगा। किसके ऊपर डिपेंड करेंगे कि जो भी मैंने लिया है, शुगर लिया है तो मैंने वो कितनी ज़्यादा ली है या कितनी कम ली है, उसके ऊपर प्रॉपर्टी डिपेंड करेंगी, नेचर के ऊपर डिपेंड नहीं करेंगी। इसी को हम क्या बोलते हैं, colligative properties बोलते हैं। इसी को हम क्या बोलते हैं, colligative properties बोलते हैं। क्लियर। पहले मैं आपको बताता हूँ कि हमारे पास, अ, चार colligative properties हैं। पहले मैं आपको बताता हूँ चार कौन कौन सी होती हैं। So types of colligative properties, types of colligative properties. जो हमारी फर्स्ट colligative property है वो हम इस लेक्चर के अंदर डिस्कस भी करेंगे, उसका नाम है मैंने आपको बता दिया, that is relative lowering in vapour pressure. तो फर्स्ट कौन सी है हमारी, फर्स्ट है हमारी relative lowering in vapour pressure, relative lowering in vapour pressure, कि जो हमारा vapour pressure, vapour pressure क्या हो गया हमारा, कम हो गया। जैसे ही हमने सॉलिड को लिक्विड के अंदर ऐड किया तो vapour pressure क्या हो गया हमारा, वो डिक्रीज हो गया। तो वही हो गया हमारी फर्स्ट colligative property. सेकंड जो colligative property होगी हमारी वो होगी हमारी ऑस्मोटिक प्रेशर।
ऑस्मोटिक प्रेशर, इसको भी हम डिस्कस करेंगे ऑस्मोटिक प्रेशर को, कि ऑस्मोसिस आपने सुना होगा ऑस्मोसिस क्या होता है, डिफ्यूजन होता है, एक ऑस्मोसिस होता है, ठीक है। आ, या फिर आपने जो आरओ होते हैं हमारे घर में, रिवर्स ऑस्मोसिस, आरओ भी क्या है, जो ऑस्मोटिक जो ऑस्मोसिस होता है उसका रिवर्स फंक्शन करते हैं, रिवर्स ऑस्मोसिस, ठीक है। तो सारा हम इसके अंदर डिस्कस करेंगे। थर्ड है elevation in boiling point, elevation in boiling point. देखो एलिवेशन का मतलब क्या होता है, इंक्रीज होना, बढ़ना बॉइलिंग पॉइंट में, ठीक है। जैसे लेट्स से कि जो जो हमारा वाटर है, वाटर का बॉइलिंग पॉइंट कितना है, हंड्रेड डिग्री सेल्सियस है। वाटर का बॉइलिंग पॉइंट कितना है, हंड्रेड डिग्री सेल्सियस है। अब मैंने उसके अंदर क्या कर दिया, मैंने उसके अंदर एन ए सी एल डाल दिया, ठीक है, या फिर शुगर डाल दिया मैंने उसके अंदर, कोई मर्जी डाल दो, क्योंकि colligative property है ना, नेचर के ऊपर तो डिपेंड नहीं करेगी, किसके ऊपर डिपेंड करेंगी, अमाउंट के ऊपर डिपेंड करेंगी, क्लियर। तो मैंने उसके अंदर शुगर डाल दिया, फिर मैंने उसके अंदर सॉल्ट डाल दिया, तो उससे क्या होगा, जो बॉइलिंग पॉइंट है ना वाटर का, वो हंड्रेड नहीं रहेगा, वो हंड्रेड से क्या हो जाएगा, ज़्यादा हो जाएगा। जो जो वाटर है, वाटर का जो बॉइलिंग पॉइंट है कितना होगा, वो हंड्रेड है, अब हंड्रेड नहीं रहेगा, हंड्रेड से क्या हो जाएगा, वो ज़्यादा हो जाएगा। तो वही है कि एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट, जो बॉइलिंग पॉइंट है वो क्या हो गया हमारा, इंक्रीज हो गया। और जो फोर्थ हम बात करते हैं, फोर्थ क्या होगा हमारा, depression in freezing point, depression in freezing point. देखो हमें बात है कि अगर हमारे पास लिक्विड है, हमें फ्रीज करना है, तो कितने पे फ्रीज होगा, जीरो डिग्री फ्रीज होगा, ठीक है। वहीं अगर हम एन ए सी एल उसके अंदर डाल दें, एन ए सी एल डालने से क्या होगा, अब वो जीरो डिग्री पे फ्रीज नहीं होगा, जीरो से कम पे फ्रीज होगा, माइनस फाइव माइनस टेन पे जाके क्या होगा, जो हमारा वाटर है वो क्या होगा, पूरा का पूरा फ्रीज होगा। तो वही है कि डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट मतलब फ्रीजिंग पॉइंट क्या हो गया, कम हो गया, बॉइलिंग पॉइंट क्या हो गया, इंक्रीज हो गया, फ्रीजिंग पॉइंट क्या हो, कम हो गया, बॉइलिंग पॉइंट क्या हो गया, इंक्रीज हो गया। तो सारा हम सबको डिटेल में करेंगे। आज के लेक्चर के अंदर मैंने आपको पहले ही बता दिया कि हम किसको डिस्कस करेंगे, जो हमारी फर्स्ट colligative property है, that is relative lowering in vapour pressure, उसको हम क्या करेंगे, डिस्कस करेंगे। ओके, देखो पहले मैं आपको थोड़ा सा बता दूं कि जो colligative properties है उसके लिए कंडीशन क्या क्या है, उसकी कंडीशंस क्या है, clear. So conditions for colligative properties, condition of colligative properties, जो colligative properties है, colligative properties की कंडीशन क्या है यहाँ पे, ठीक है। देखो जो सबसे फर्स्ट कंडीशन है, फर्स्ट कंडीशन क्या है, मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया कि ये क्या है, the those properties of dilute solution, those properties of dilute solution. इसका मतलब है कि जो colligative properties है कहाँ काम करेंगे, डाइल्यूट सॉल्यूशन में काम करेंगे। जो colligative properties है कहाँ काम करेंगे, वो डाइल्यूट सॉल्यूशन, मतलब जो हमारा सॉल्यूशन होना चाहिए ना, सॉल्यूशन क्या होना चाहिए, वो डाइल्यूट होना चाहिए वो, clear. Okay, so the solution should be dilute, the solution should be dilute. अब देखो सॉल्यूशन डाइल्यूट होगा, मैंने आपको पहले बताया था ideal and non ideal solution में कि जो जो हमारे आइडियल सॉल्यूशन होता है वो क्या होते हैं, वैसे तो कोई भी आइडियल सॉल्यूशन नहीं है परफेक्टली, बट अगर हम बहुत ही डाइल्यूट सॉल्यूशन लें, डाइल्यूट सॉल्यूशन में क्या होगा, जो हमारा सॉल्यूशन है वो आइडियल बिहेव करता, आइडियल की तरह बिहेव करता है, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है, dilute solution behave as ideal solution, कि जो हमारा डाइल्यूट सॉल्यूशन है वही क्या होगा, हमारा आइडियल सॉल्यूशन की तरह बिहेव करता है। और colligative properties आइडियल सॉल्यूशन के लिए क्या होती हैं, एप्लीकेबल होती हैं। Raoult's law पढ़ा था हमने, कहाँ लग रहा था, आइडियल सॉल्यूशन पे लग रहा था, क्या वो नॉन आइडियल पे लग रहा था, नहीं। तो ये हमारी फर्स्ट कंडीशन है। सेकंड कंडीशन क्या है, देखो सेकंड कंडीशन मैंने आपको बताया कि जो सॉल्यूशन है, सॉल्यूशन कौन सा होगा, ये सॉलिड इन लिक्विड होगा। सभी colligative properties के लिए होगा, एक के लिए ना सभी के लिए होगा। सॉलिड इन लिक्विड, कि जो हमारा सॉलिड है, सॉलिड को हम लिक्विड के अंदर क्या करेंगे, ऐड करेंगे। सॉलिड को क्या करेंगे, लिक्विड के अंदर हम ऐड करेंगे। अब देखो सॉलिड को जब लिक्विड में ऐड कर रहे हैं, solute क्या है हमारा, सॉलिड, solute क्या हो गया हमारा, सॉलिड हो गया। इसका मतलब है कि जो हमारा solute होना चाहिए, solute कैसा होना चाहिए, नॉन वोलेटाइल होना चाहिए। तो solute particles should be non volatile. जो हमारे solute पार्टिकल्स हैं वो क्या होना चाहिए, हमारे नॉन वोलेटाइल होने चाहिए। सॉलिड ऐड करेंगे, सॉलिड क्या होगा हमारा, नॉन वोलेटाइल होगा। तो जो भी हम ऐड कर रहे हैं वहाँ पे, जो solute हम ऐड कर रहे हैं वो क्या होने चाहिए, हमारे नॉन वोलेटाइल नेचर का होना चाहिए उनका, ठीक है। वोलेटाइल नेचर नहीं होगा, अगर वोलेटाइल नेचर होगा तो वो colligative properties के फिर अंडर वो नहीं आएगा, क्योंकि हमने पहले स्पेसिफाई कर दिया। colligative properties क्या होते हैं, सॉलिड इन लिक्विड होती हैं, कि किसी भी हम सॉलिड को लिक्विड के अंदर क्या कर रहे हैं, हम ऐड कर रहे हैं। ओके, नेक्स्ट हम बात करेंगे थर्ड जो कंडीशन है वो है कि जो solute पार्टिकल्स है ना, solute पार्टिकल्स, उनका डिसोसिएशन और एसोसिएशन नहीं होना चाहिए। जैसे हमने solute पार्टिकल्स हैं, अगर वो डिसोसिएट हो रहे हैं या फिर वो एसोसिएट हो रहे हैं, वो नहीं काम चलेगा, ठीक है ना। तो जो solute पार्टिकल्स हैं ना ही उनमें एसोसिएशन होना चाहिए, ना ही उसमें डिसोसिएशन होना चाहिए। जो एसोसिएशन है, जो डिसोसिएशन है वो हम बाद में डिस्कस करेंगे, अलग आता है वो colligative property से एक अलग टॉपिक हो जाता है वो, ठीक है। तो हम यहाँ पे colligative properties में एसोसिएशन और डिसोसिएशन की बात नहीं करें। जैसे शुगर है, शुगर को हमने ऐड किया तो शुगर में कोई एसोसिएशन डिसोसिएशन होगा ही नहीं। आ, जैसे हमने यूरिया को ऐड किया, यूरिया के अंदर भी कोई एसोसिएशन डिसोसिएशन होगा ही नहीं। अगर हम NaCl को ऐड करें, NaCl क्या हो रहा है, Na positive और Cl negative breakdown होगा, क्या हो गया, डिसोसिएशन हो गया, नहीं चलेगा, colligative properties में नहीं आएगा, colligative properties में नहीं आएगा। इसको हम अलग से डिस्कस करते हैं। तो यहाँ पे colligative properties में इसको हम डिस्कस नहीं करेंगे। Clear. So the solute particles should not undergo dissociation and association, कि जो हमारे जो solute पार्टिकल्स हैं ना ही उनके अंदर डिसोसिएशन होना चाहिए, ना ही उसके अंदर एसोसिएशन होना चाहिए। ये हमारी कंडीशन है, किसकी है कंडीशन? है colligative properties की ये कंडीशन है। क्लियर, समझ आ गया कि जो colligative properties है, सॉल्यूशन है हमारा, सॉलिड को लिक्विड में ऐड कर रहे हैं। क्लियर, किसके ऊपर डिपेंड करेगा? अमाउंट के ऊपर डिपेंड करेगा, नेचर के ऊपर डिपेंड नहीं करेगा। अभी हम देखेंगे सारी colligative properties, हम पहले इसको देखेंगे colligative properties होती क्या क्या है, ठीक है। बाद में उसको प्रूव भी करेंगे कि देखो जो हमारा रिजल्ट आया है, रिजल्ट के अंदर सिर्फ अमाउंट की बात कर रहे हैं, रिजल्ट के अंदर नेचर की बात नहीं कर रहे, सिर्फ अमाउंट की बात कर रहे हैं, नंबर ऑफ मोल्स की बात करेंगे वहाँ पे हम, ठीक है। सो वहाँ पे जो हम आएगा अमाउंट की बात करेंगे, वहाँ हम नेचर की बात नहीं करेंगे कि कौन सा solute है कौन सा नहीं है, बस जो है अमाउंट की बात करेंगे, जिसका अमाउंट ज़्यादा होगा उसका क्या होगा, उसका इफेक्ट ज़्यादा होगा, ठीक है। और ये कंडीशन है कि जो, जो, जो हमारी colligative properties है वो डाइल्यूट सॉल्यूशन के लिए ही एप्लीकेबल है, कि जो हमारा सोल्यूशन होना चाहिए वो क्या होना चाहिए, डाइल्यूट होना चाहिए, ठीक है। और जो solute पार्टिकल्स हैं वो क्या होने चाहिए, नॉन वोलेटाइल नेचर के होने चाहिए। वो हमने पहले बात कर ली कि सॉलिड इन लिक्विड है तो क्या होंगे, solute particles non volatile nature के होंगे। और जो solute पार्टिकल्स हैं उनके अंदर कोई भी एसोसिएशन और कोई भी डिसोसिएशन नहीं होना चाहिए, कोई भी एसोसिएशन कोई भी डिसोसिएशन नहीं होना चाहिए। क्लियर, colligative properties इसको आप अपनी कॉपी में नोट करो। और जो हमारी फर्स्ट colligative property है उसको हम ओके, जो हमारी फर्स्ट colligative property है that is relative lowering in vapour pressure, इसी को हम बोलते हैं Raoult's law for non volatile solute, ठीक है। अब देखो, लेट्स से कि मेरे पास एक कंटेनर है, उस कंटेनर के अंदर क्या है, उस कंटेनर के अंदर सिर्फ सॉल्वेंट है, मतलब उस कंटेनर के अंदर कोई भी एक प्योर लिक्विड है। अब जो ये हमारा लिक्विड है उसके क्या होंगे, वेपर बनेंगे, उसके क्या बनेंगे, वेपर बनेंगे। अब उसके वेपर बनेंगे तो क्या होगा, उसका कुछ ना कुछ vapour pressure भी होगा। ये मेरा क्या होगा, ये मेरा सॉल्वेंट है, या फिर मैं अभी प्योर लिक्विड बोल देता हूँ क्योंकि अभी तो मैंने इसके अंदर कुछ ऐड ही नहीं किया ना, प्योर लिक्विड हो गया, ठीक है। अब इसका कुछ ना कुछ क्या होगा, vapour pressure होगा, that is मैंने लेट कर लिया कि वो क्या होगा, पी नोट होगा। वो क्या होगा, पी नोट। मैंने आपको पहले किया हुआ हमने कि जो पी नोट होता है, पी नोट क्या होता है, प्योर प्रेशर होता है, प्योर vapour pressure, मतलब प्योर लिक्विड का vapour pressure है वो, ठीक है, उसके अंदर कुछ भी एडेड नहीं है। ओके, अब हमने क्या किया, हमने इसके अंदर सॉलिड solute को क्या कर दिया, ऐड कर दिया। हमने इसके अंदर क्या किया, सॉलिड को ऐड कर दिया, ठीक है। अब जैसे हमने इसके अंदर सॉलिड को ऐड किया, जैसे हमने इसके अंदर क्या किया, सॉलिड को ऐड किया, अब यह ध्यान रखना कि जो सॉलिड है उसका नेचर कैसा है, जो सॉलिड है उसका नेचर कैसा है, नॉन वोलेटाइल है। जो सॉलिड है उसका नेचर कैसा है, नॉन वोलेटाइल है।
जो सॉलिड है उसका नेचर कैसा है, नॉन वोलेटाइल। लेट से कि जो ये है, ये सॉलिड है हमारा, सॉलिड है तो नीचे क्या हो जाएगा, वो सेटल डाउन हो जाएगा, ठीक है, ओके। या फिर अगर पूरे में मिक्स हो गया है, जरूरी नहीं है कि वो हमेशा क्या करे, सस्पेंशन फॉर्म करे, वो मिक्स भी हो सकता है। मिक्स होगा तो वो पूरे में क्या हो जाएगा, डिस्पर्स भी हो जाएगा वो, ठीक है। तो ये हमारा सॉलिड हमने ऐड किया, ठीक है। अब ये क्या बन गया, अब ये हमारा सॉल्यूशन हो गया, ये हमारा क्या हो गया, अब हमारा सॉल्यूशन हो चुका है। ये तो क्या था, प्योर लिक्विड था। प्योर लिक्विड के अंदर हमने कोई भी सॉलिड को ऐड कर दिया, मतलब सॉल्वेंट के अंदर हम solute को ऐड करेंगे तो क्या बनेगा, सॉल्यूशन बनेगा। अब देखो जो हमारा यहाँ पे सॉलिड है, जो हमारा यहाँ पे क्या है, सॉलिड है। सॉलिड तो कैसा है, नॉन वोलेटाइल, उसके तो वेपर नहीं बनेंगे। वेपर किसके बनेंगे, जिसके ऑलरेडी बन रहे थे, मतलब प्योर लिक्विड, मतलब सॉल्वेंट के क्या बनेंगे, वेपर बनेंगे। सॉल्वेंट के क्या बनेंगे, वेपर बनेंगे। सॉल्वेंट के क्या बनेंगे, वेपर बनेंगे। अब देखो जो सॉल्वेंट के वेपर बनेंगे ना, वो कम बनेंगे। सॉल्वेंट के वेपर क्या बनेंगे, कम बनेंगे। और जितना इसका vapour pressure होगा उसको हम बोलेंगे pressure of vapour pressure of solution, vapour pressure of solution होगा, ठीक है। यह है प्योर लिक्विड, जब हमने प्योर लिक्विड लिया, प्योर सॉल्वेंट लिया हुआ, उसका vapour pressure, और ये है जैसे हमने उसके अंदर सॉलिड को ऐड कर दिया, सॉलिड को ऐड करने पे जो vapour pressure आया, मैंने उसको मान लिया कि P S, S stand for solution, P naught, P naught होगा प्योर लिक्विड का प्रेशर, प्योर सॉल्वेंट का ही बोल सकते हो, ठीक है। पी एस क्या होगा, सॉल्यूशन का vapour pressure. अब जो पी नोट होगा ना, पी नोट हमेशा ज्यादा होगा पी एस से, ये ध्यान रखना आपने। जो पी नोट होगा, पी नोट क्या होगा, हमेशा ज्यादा होगा पी एस से। पी नोट होगा हमेशा ज्यादा होगा पी एस से। पी नोट क्या है, वो जो vapour pressure है वो, वो है हमारा लिक्विड का, मतलब आप बोल सकते हो सॉल्वेंट का। और पी एस है जो vapour pressure है वो सॉल्यूशन का है, मतलब जो लिक्विड का जो vapour pressure होगा ना, सॉल्वेंट का vapour pressure होगा, वो सॉल्यूशन से हमेशा क्या होगा, ज्यादा होगा। वो सॉल्यूशन से हमेशा क्या होगा, ज्यादा होगा। अभी मैं आपको बताऊंगा कि रीजन क्या है इसका। तो यही Raoult's law ने बोला, ये किसने बोला, Raoult's law ने। So according to Raoult's law, according to Raoult's law, when when non-volatile solute is added in pure liquid, the vapor pressure, the vapor pressure of solution is lowered.
जो vapour pressure है, vapour pressure क्या हो जाएगा, वो कम हो जाएगा। जैसे हम सॉलिड को ऐड करेंगे, सॉलिड को ऐड करने पे क्या होगा, जो vapour pressure है वो क्या होगा, कम होगा, ठीक है। फिर बच्चे बोलते हैं कि हाँ सर vapour pressure कम होगा। रीज़न क्या है, बहुत से बच्चों को ये पूरा टॉपिक पढ़ लेते हैं तब भी ये नहीं पता चलता कि vapour pressure है वो कम क्यों हुआ, उसके पीछे का रीज़न क्या है, ऐसा क्यों हुआ कि जैसे हमने सॉलिड को ऐड किया, सॉलिड को ऐड करने पे vapour pressure कम क्यों हो गया। देखो यहाँ पे भी जो vapour pressure है वो भी सॉल्वेंट के पार्टिकल्स हैं, सॉल्वेंट के वेपर है, उनकी वजह से है। यहाँ पर भी जो vapour pressure है वो किसकी वजह से है, वो भी सॉल्वेंट के वेपर्स की वजह से है। अब यहाँ पे वेपर ज़्यादा बन रहे हैं, यहाँ पे वेपर क्या बन रहे हैं, कम बन रहे हैं। यहाँ पे वेपर ज़्यादा बनेंगे तभी vapour pressure ज़्यादा होगा, यहाँ पर वेपर क्या बन रहे हैं, कम बन रहे हैं, तभी vapour pressure क्या होगा, कम होगा। बट कम क्यों हुआ, उसका रीज़न क्या है, एग्जैक्ट रीज़न क्या है उसका, ये ब-, बहुत से बच्चों को ये पता ही नहीं होता। पूरा टॉपिक कर लेते हैं लास्ट में तभी भी नहीं पता होता कि इसका एग्जैक्ट रीज़न क्या है, ठीक है। देखो सबसे पहले हम रीज़न को ही डिस्कस करेंगे कि ऐसा क्यों हुआ, बाद में हम इसकी डेरिवेशन करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम करते हैं रीज़न कि जो vapour pressure है वो कम क्यों हुआ, उसका क्या रीज़न है। देखो सबसे फर्स्ट रीज़न और मोस्ट इंपॉर्टेंट रीज़न जो मैं पहले बता रहा हूँ आपको, सबसे फर्स्ट और मोस्ट इंपॉर्टेंट जो रीज़न है वो है, एक हमारे पास लॉ होता है उसको हम बोलते हैं Graham's law. Graham's law, diffusion के लिए भी काम करता है, ठीक है, और जो रेट ऑफ इवेपोरेशन है, इवेपोरेशन के लिए भी क्या करता है, काम करता है। तो अकॉर्डिंग टू ग्राम्स लॉ जो रेट ऑफ इवेपोरेशन है, अकॉर्डिंग टू ग्राम्स लॉ जो रेट ऑफ इवेपोरेशन है वो क्या है, वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल है किसके, अंडर रूट ऑफ डेंसिटी के। रेट ऑफ जो इवेपोरेशन है वो किसके इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, one by under root of D है, ठीक है। अब डी क्या है, डेंसिटी है, डी क्या है, डेंसिटी है यहाँ पे, ठीक है। देखो या इस सोल्यूशन की जो डेंसिटी थी वो डेंसिटी हमारे प्योर लिक्विड की थी, तो मैंने इसको डी नोट ले लिया। जो भी इसकी डेंसिटी है, इसकी डेंसिटी ले लो, जो भी हमारा लिक्विड है उसकी डेंसिटी क्या है, डी नोट है, ठीक है। इस सोल्यूशन की जो डेंसिटी होगी मैंने इसको डी एस ले लिया, डेंसिटी ऑफ सॉल्यूशन। ये क्या हो गया, डी नोट हो गया, डेंसिटी ऑफ प्योर लिक्विड। ये क्या हो गया, D S, density of pure, density of solution, ठीक है। अब देखो हमें पता है कि जो डी नोट है मतलब डेंसिटी ऑफ प्योर लिक्विड कम होगी, भाई इसकी डेंसिटी तो क्या होगी, कम होगी ना, क्योंकि यहाँ पे तो solute के पार्टिकल्स आएंगे, तो इसकी डेंसिटी क्या हो गया, इंक्रीज हो गया, इसकी डेंसिटी क्या हो गया, इंक्रीज हो गया। अब जैसे आप नॉर्मल वाटर ले रहे हो, वाटर की डेंसिटी, अ, नॉर्मल हम वन लेके चलते हैं, वन ग्राम पर एम एल। अब आपने उसके अंदर शुगर को ऐड कर दिया, अब शुगर को ऐड करने पे क्या होगा, जो हमारा लिक्विड है, जो हमारा वाटर थोड़ा सा विस्कस हो जाएगा, थोड़ा सा विस्कस होगा ना वो, शुगर को ऐड कर दिया हमने इसको, जितना ज़्यादा शुगर को ऐड करेंगे उतना ज़्यादा थोड़ा सा विस्कस होता जाएगा वो, ठीक है। तो डेंसिटी ऑफ सॉल्यूशन क्या है, डेंसिटी ऑफ प्योर लिक्विड से ज़्यादा है, डेंसिटी ऑफ जो सॉल्यूशन है वो प्योर लिक्विड से क्या है, ज़्यादा है। अब अगर density of solution pure liquid से ज़्यादा है, डेंसिटी ऑफ सॉल्यूशन क्या है, प्योर लिक्विड से ज़्यादा है, तो इसका मतलब है कि जो हमारा रेट ऑफ इवेपोरेशन है वो भी क्या होगा, कम होगा।
रेट ऑफ इवेपोरेशन क्या होगा, कम होगा। रेट ऑफ इवेपोरेशन क्या होगा, कम होगा, ठीक है। क्योंकि डेंसिटी क्या है, डेंसिटी जो सोल्यूशन है, सोल्यूशन की डेंसिटी ज़्यादा है। अगर डेंसिटी ज़्यादा हुई तो रेट ऑफ इवेपोरेशन क्या हो गया, कम हो गया, क्योंकि ये क्या है, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है। ये क्या है, ये इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है, ठीक है। तो अगर डेंसिटी ज़्यादा होगी तो रेट ऑफ इवेपोरेशन क्या होगा, कम होगा। अगर डेंसिटी ज़्यादा होगी तो रेट ऑफ इवेपोरेशन क्या होगा, कम होगा। अगर रेट ऑफ इवेपोरेशन क्या हुआ, कम हुआ, तो जो नंबर ऑफ वेपर है, जो नंबर ऑफ वेपर है वो भी क्या बनेंगे, कम बनेंगे। जो नंबर ऑफ वेपर होंगे वो भी क्या होंगे, कम होंगे, क्योंकि रेट क्या है, कम है, तो नंबर ऑफ वेपर्स भी क्या बनेंगे, कम बनेंगे। अगर नंबर ऑफ वेपर्स कम बने तो जो उनका vapour pressure होगा, उनका क्या होगा, vapour pressure होगा वो भी क्या होगा, कम होगा। क्योंकि जब अगर वेपर ही कम बने हैं तो उसका vapour pressure भी क्या होगा, कम होगा, ठीक है ना। तो रेट ऑफ इवेपोरेशन अगर डिक्रीज हुआ तो नंबर ऑफ वेपर्स भी क्या बनेंगे, कम बनेंगे। अगर नंबर ऑफ वेपर्स कम बने तो vapour pressure भी क्या होगा, वो कम हो जाएगा, ठीक है। तो फर्स्ट और मोस्ट इंपॉर्टेंट रीजन तो यही है according to Graham's law. Graham's law के अकॉर्डिंग क्या है कि जो रेट ऑफ इवेपोरेशन है वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है अंडर रूट ऑफ डेंसिटी के, ठीक है। अब हमें पता है कि हमने उसके अंदर कोई भी सॉलिड को ऐड कर दिया तो डेंसिटी बढ़ गई है ना, तो अगर डेंसिटी बढ़ गई है तो फिर रेट ऑफ इवेपोरेशन क्या हो गया, कम हो गया। अगर रेट ऑफ इवेपोरेशन क्या होगा, नंबर ऑफ वेपर्स कम बनेंगे, कम बनेंगे तो फिर क्या होगा, जो vapour pressure होगा वो भी क्या होंगे, कम एग्जर्ट करेंगे। वो vapour pressure भी क्या करेंगे, कम एग्जर्ट करेंगे, ठीक है। फर्स्ट रीजन तो ये है। जो हमारा सेकंड रीजन है, सेकंड रीजन लिखते हैं हम percentage surface area, percentage surface area. देखो पहले जो हमारा प्योर लिक्विड था या प्योर सॉल्वेंट था, उसके अंदर सिर्फ सॉल्वेंट ही था, उसके अंदर सिर्फ लिक्विड ही था, उसके अंदर कुछ और नहीं था। तो वो जितना भी सारा का सारा एरिया था, सारा का सारा एरिया कौन ऑक्यूपाई कर रहा था, सारा का सारा एरिया प्योर लिक्विड ऑक्यूपाई करता, मतलब हंड्रेड परसेंट जो एरिया है ना, सारा का सारा क्या कर रहा है, प्योर लिक्विड ही ऑक्यूपाई कर रहा है, ठीक है। यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे हमने हमने सॉलिड को ऐड कर दिया, यहाँ पे हमने क्या किया, सॉलिड को ऐड कर दिया। अब सॉलिड को ऐड करने पे क्या होगा, जो हमारे सॉलिड solute है, जो हमारे सॉलिड solute है, अब वो भी कुछ ना कुछ एरिया ऑक्यूपाई करेंगे। जो हमारे सॉलिड solute है वो भी क्या करेंगे, कुछ ना कुछ एरिया को ऑक्यूपाई करेंगे, करेंगे ना एरिया को ऑक्यूपाई। तो अब जो हमारा प्योर लिक्विड है या फिर सॉल्वेंट हम बोलेंगे, तो यहाँ पे सॉल्वेंट का एरिया क्या हो गया, कम हो गया। यहाँ पे जो सॉल्वेंट है, सॉल्वेंट का एरिया क्या हो गया, कम हो गया। भाई पहले तो पूरा हंड्रेड परसेंट था यहाँ पे एरिया, परसेंटेज एरिया जो ले रहा था लिक्विड। यहाँ पे क्या होगा, लेट्स से कि टेन परसेंट अगर हमारा सॉलिड solute ले रहा है, कुछ ना कुछ एरिया तो लेगा, अगर ज़्यादा डालेंगे ज़्यादा हो, कम डालेंगे तो कम होगा। मैं टेन परसेंट लेके चल रहा हूँ। तो अब की बार जो हमारा सॉल्वेंट है, सॉल्वेंट का एरिया कितना आया, नाइन्टी परसेंट आया। सॉल्वेंट है उसका एरिया कितना आया, नाइन्टी परसेंट आया। तो बोलते हैं कि जितना परसेंटेज सरफेस एरिया कम होगा, जितना परसेंटेज सरफेस एरिया क्या होगा, कम होगा, जितना परसेंटेज ऑफ सरफेस एरिया क्या होगा, कम होगा, उतना क्या होगा, उतना नंबर ऑफ वेपर्स क्या बनेंगे, कम बनेंगे, उतना नंबर ऑफ वेपर्स क्या बनेंगे, कम बनेंगे। और जितने नंबर ऑफ वेपर्स कम बने तो जो vapour pressure एक्सर्ट करेंगे वो भी क्या करेंगे, कम एक्सर्ट करेंगे। नंबर ऑफ वेपर्स क्या बनेंगे, कम बनेंगे, और vapour pressure भी क्या करेंगे, कम, vapour pressure क्या करेंगे, कम एक्सर्ट करेंगे, ठीक है। तो जो परसेंटेज सरफेस एरिया है, ये percentage surface area of solvent की बात कर रहा हूँ मैं, ये solute का करोगे तो फिर वो इंक्रीजिंग में बात करेंगे, ठीक है। तो मेन बात ये है, मेन ये है कि जो हमारा सॉलिड solute है ना, सॉलिड solute ने क्या कर लिया, कुछ एरिया को ऑक्यूपाई कर लिया। सॉलिड solute ने क्या कर लिया, कुछ एरिया को ऑक्यूपाई कर लिया। अगर मैं आपको सिंपल समझाना चाहूँ तो ये भी हो सकता है कि जो जो सॉलिड solute है ना, जो सॉलिड solute है वो उसके वेपर बनने के रास्ते में आ रहा है, वो उसके, वो उसको हिंडर कर रहा है उसके वेपर बनने की पावर को, कि मतलब अब वेपर कम बनेंगे। क्यों? क्योंकि जो, जो हमारा सॉलिड solute है ना, अब वो बीच में आ गया, उसने कुछ ना कुछ एरिया क्या कर लिया, अब ऑक्यूपाई कर लिया। अगर उसने कुछ ना कुछ एरिया ऑक्यूपाई कर लिया तो जो, जो हमारे जो, जो सॉल्वेंट के वेपर बने थे ना, वेपर क्या बनेंगे, कम बनेंगे। क्यों? क्योंकि उनके रास्ते में कौन आ रहे हैं, उसके रास्ते में हमारे सॉलिड solute आ रहे हैं, तो उसके वेपर बनने की क्या कर रहे हैं, पावर को कम कर रहे हैं, उसको हिंडर कर रहे हैं, उस, उसको कम कर रहे हैं वो, ठीक है। तो यही है परसेंटेज सरफेस एरिया। जितना ज़्यादा परसेंटेज सरफेस एरिया किसका होगा, अगर सॉल्वेंट का होता है, जितना सरफेस एरिया सॉल्वेंट ऑक्यूपाई करेगा उतने ज़्यादा क्या बनेंगे, उसके वेपर बनेंगे, उतने क्या बनेंगे, उसके वेपर बनेंगे, ठीक है। बट अगर उसका, अगर उसका सरफेस एरिया कम हो गया, मतलब हमने solute क्या कर दिया, ज़्यादा ऐड कर दिया, तो वेपर भी क्या बनेंगे, कम बनेंगे, और vapour pressure भी क्या करेंगे, कम एक्सर्ट करेंगे, ठीक है। तो ये दो हमारे रीजन है, एक ग्राम्स लॉ है और एक क्या है, सरफेस एरिया है, ठीक है। मेन मैं आपको वही बता रहा हूँ, सिंपल क्या है कि अगर हम सॉलिड को ऐड कर रहे हैं, सॉलिड को ऐड करने पे क्या होगा, जो, जो हमारा जो सॉलिड के पार्टिकल्स हैं, जो सॉलिड solute के पार्टिकल्स हैं, वो उसके क्या आएंगे, वो उसके वेपर बनने के, उसको वेपर नहीं बनने देंगे, वो उसके वेपर नहीं बनने देंगे, वो उसको क्या करेंगे, वो हिंडर करेंगे उसकी वेपर बनने की पावर को, मतलब वो उसके रास्ते में आ रहे हैं, एक तरह से आप ये लगा सकते हो, ठीक है। तो इसका मतलब है कि जो वेपर कम बनेंगे, वेपर कम बनेंगे तो vapour pressure भी क्या होगा, ये कम एक्सर्ट करेंगे, vapour pressure भी क्या करें, कम एक्सर्ट करेंगे। जैसे अब देखो जो ये, ये है हमारे, ये हमारे सॉलिड, सॉलिड के पार्टिकल्स हैं, ठीक है। अब जो वेपर बनने, जैसे नीचे से कोई वेपर बनेगा तो उसके रास्ते में आ रहे हैं, तो जैसे वो ऊपर जाएगा, जाएगा ही नहीं, वो दोबारा से कहाँ जाएगा, नीचे आ जाएगा। मतलब जो रेट ऑफ इवेपोरेशन और रेट ऑफ जो कंडेंसेशन है वो क्या होगा, कम होगा। जो रेट ऑफ इवेपोरेशन और जो रेट ऑफ कंडेंसेशन है वो क्या होगा हमारा, कम होगा, ठीक है। तो ये था हमारा आ, कि जो मेन रीज़न क्या होता है, किसके ऊपर ये काम करता है, ठीक है। अभी मैं पहले आपको उसका ग्राफ बताऊंगा, फिर मैं आप अपना जो, जो मेन है कि कैसे इसकी वैल्यू कैलकुलेट करते हैं, फिर हम वो देखें। देखो जो हम ग्राफ ड्रॉ करेंगे, ग्राफ ड्रॉ करेंगे हम, ये हमने पहले भी किया हुआ है, ये करेंगे हम रेट वर्सेस टाइम, रेट वर्सेस टाइम का ग्राफ ड्रॉ करेंगे, ठीक है। इस ग्राफ से भी आपको समझ आ जाएगा कि जो जो सॉल्यूशन है, सॉल्यूशन का vapour pressure क्या होगा, कम होगा, और जो सॉल्वेंट है, जो प्योर लिक्विड है, उसका vapour pressure क्या होगा, ज्यादा होगा, ठीक है। ओके, देखो हमें पता है कि जो vapour pressure है, vapour pressure को हम कैसे कैलकुलेट करते हैं कि अगर कोई भी हमारा इनिशियल लिक्विड है, इनिशियल लिक्विड क्या होगा, उसके वेपर बनना शुरू होंगे, उसके वेपर बनेंगे, ठीक है। अब जो उसके वेपर बनते हैं उसके वेपर सेम रेट से बनते हैं, जो उसके वेपर बनते हैं सेम रेट से बनते हैं। सेम रेट का मतलब है कि अगर एक सेकंड में दस वेपर बनेंगे तो हर बार दस बनेंगे, वो कंटिन्यूस चलता रहेगा, ठीक है। जो उसके वेपर क्या बनेंगे, सेम बनेंगे, मतलब जो उसका रेट ऑफ इवेपोरेशन होगा, रेट ऑफ इवेपोरेशन क्या होगा, एक कॉन्स्टेंट होगा, मतलब उसके एक पर्टिकुलर क्या होगा, फिक्स होगा वो, ठीक है। अब देखो शुरू में वेपर बन रहे हैं, शुरू में वेपर बन रहे हैं, अब वेपर ज्यादा हो गया, अब वेपर क्या हो गया, ज्यादा हो गया, तो क्या हो गया, इक्विलिब्रियम अटेन हो गया, ज्यादा हो गया तो मतलब क्या होगा, तो वो कंडन कंडेंस होना शुरू होंगे, वो क्या होंगे, कंडेंस होना शुरू होंगे, मतलब शुरू में दस दस वेपर बन रहे हैं हर सेकंड में, तो वेपर पूरे हो गए हैं। अब क्या होगा, उनमें इक्विलिब्रियम अटेन होगा, मतलब दस नए वेपर बनेंगे, तो दस ऑलरेडी वेपर बने हुए हैं वो क्या हो जाएंगे, कंडेंस हो जाएंगे। दस नए वेपर बनेंगे, दस जो ऑलरेडी वेपर बने हुए हैं वो क्या हो जाएंगे, कंडेंस हो जाएंगे। तो ये इक्विलिब्रियम मेंटेन रहेगा, ठीक है। मतलब देखो रेट ऑफ इवेपोरेशन क्या था, रेट ऑफ इवेपोरेशन हमेशा कांस्टेंट है कि हर सेकंड दस वेपर बन रहे हैं तो बनने हैं। अब रेट ऑफ कंडेंसेशन शुरू में तो था ही नहीं, शुरू में कंडेंसेशन क्या था, कम था, जैसे जैसे वेपर बनना ज्यादा शुरू हुए तो कंडेंसेशन भी होना शुरू हो गया, मतलब कंडेंसेशन क्या हो गया, इंक्रीज होना शुरू हो गया, ठीक है। ये आपको समझ आना चाहिए, तभी आपको थोड़ा ग्राफ क्लियर होगा। मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा। ओके, देखो ये जो मैं यहाँ पे ले रहा हूं ये है सॉल्यूशन का और ये है प्योर लिक्विड का, ठीक है। अब देखो मैंने आपको बताया कि जो रेट ऑफ इवेपोरेशन है, रेट ऑफ इवेपोरेशन हमेशा क्या रहेगा, सेम रहेगा। मतलब अगर पर सेकंड दस वेपर बन रहे हैं तो शुरू से लेकर लास्ट तक हमेशा दस वेपर ही बनेंगे, शुरू से लेकर लास्ट तक हमेशा क्या बनेंगे, दस वेपर ही बनेंगे। तो जो ये लाइन है, ये लाइन क्या होगी हमारे, रेट ऑफ इवेपोरेशन, ये भी क्या होगा, रेट ऑफ इवेपोरेशन होगा, ठीक है। यहाँ पे क्या आ गया, यहाँ पे इक्विलिब्रियम आ गया, यहाँ पे क्या आ गया हमारा, तो इसको बोल दिया मैंने टी ऑफ इक्विलिब्रियम, ठीक है। ओके, यहाँ पे इक्विलिब्रियम अटेन हो गया। अब रेट ऑफ एवेपोरेशन, और ये है rate of rate of evaporation हमेशा क्या रहेगा, कांस्टेंट रहेगा, हमेशा वो फिक्स रहेगा। रेट ऑफ एवेपोरेशन हमेशा क्या रहेगा, फिक्स रहेगा। अब जो ये है, ये कर्व, ये कर्व बोलो या फिर ये, ये है हमारी rate of condensation, rate of ये क्या है, कंडेंसेशन। देखो शुरू से लेके लास्ट तक रेट ऑफ एवेपोरेशन हमेशा क्या था, कांस्टेंट था। रेट ऑफ एवेपोरेशन हमेशा क्या था, कांस्टेंट था। अब शुरू में कंडेंसेशन तो हो ही नहीं रही, अभी तो वेपर बनना शुरू हो रहे हैं, ठीक है ना। कंडेंसेशन जैसे वेपर बन जाएंगे, बहुत सारे हो गए तो कंडेंस होना शुरू हो जाएंगे, मतलब जो रेट ऑफ कंडेंसेशन है वो क्या होगा, इंक्रीज होना शुरू हो जाएगा। रेट ऑफ कंडेंसेशन क्या होगा, इंक्रीज होना शुरू हो जाएगा। और एक पॉइंट ऐसा आएगा जब रेट ऑफ इवेपोरेशन और रेट ऑफ कंडेंसेशन दोनों क्या हो जाएंगे, सेम हो जाएंगे, दोनों क्या हो जाएंगे, सेम हो जाएंगे। तो वही होगा हमारा इक्विलिब्रियम। इसके बाद रेट ऑफ इवेपोरेशन भी यही है और रेट ऑफ कंडेंसेशन भी यही है, दोनों क्या हो गए, सेम हो गए। उसी को तो हम vapour pressure बोलते हैं कि जब हमारा जो वेपर है वो इक्विलिब्रियम में आ जाए किस साथ, इवेपोरेशन और कंडेंसेशन क्या हो, इक्विलिब्रियम में हो, उसी को हम क्या बोलते हैं, vapour pressure बोलते हैं, ठीक है, ओके। तो ये समझ आ गया रेट ऑफ इवेपोरेशन और रेट ऑफ कंडेंसेशन क्या होगा, सेम आ गए। और ये पॉइंट क्या हो गया हमारा, टाइम ऑफ इक्विलिब्रियम हो गया, मतलब ये इस टाइम पे आ, क्या हो गया, इक्विलिब्रियम के अंदर आ गए हैं, ठीक है। अब देखो इंपॉर्टेंट बात क्या है, इंपॉर्टेंट बात ये है कि जो हमारा सोल्यूशन है, मैंने अभी बताया सोल्यूशन क्या है, सोल्यूशन के रास्ते में कौन आ रहा है, सॉलिड के पार्टिकल्स आ रहे हैं, तो वेपर क्या बनेंगे, कम बनेंगे, वेपर क्या बनेंगे, कम बनेंगे, मतलब वेपर कम बनेंगे तो रेट ऑफ इवेपोरेशन भी क्या होगा, कम होगा। प्योर लिक्विड पर सेकंड दस वेपर बना रहा है, प्योर लिक्विड पर सेकंड दस वेपर बना रहा है, तो जो हमारा सोल्यूशन होगा पर सेकंड वो आठ वेपर बनाएगा, कम बनाएगा, सात बनाएगा, पांच बनाएगा, कम वेपर बनाएगा, मतलब दस से कम बनाएगा, ठीक है। जो प्योर जो सोल्यूशन होगा हमारा पर सेकंड क्या होगा, कम वेपर बनाएगा। तो अगर वो कम वेपर बनाएगा तो उसका रेट ऑफ इवेपोरेशन भी क्या होगा, कम होगा, रेट ऑफ इवेपोरेशन भी क्या होगा, कम होगा। अगर उसका रेट ऑफ इवेपोरेशन ही कम हुआ तो रेट ऑफ कंडेंसेशन भी क्या होगा, कम होगा, क्योंकि जितना रेट ऑफ इवेपोरेशन होता है अल्टीमेटली बाद में उतना ही क्या हो जाता है, रेट ऑफ कंडेंसेशन हो जाता है। तो रेट ऑफ इवेपोरेशन भी कम है तो रेट ऑफ क्या होगा, कंडेंसेशन भी कम होगा। सो अल्टीमेटली जो प्योर लिक्विड है, प्योर लिक्विड का vapour pressure ज्यादा होगा और सोल्यूशन का क्या होगा, कम होगा। प्योर लिक्विड का vapour pressure क्या होगा, ज्यादा होगा और सोल्यूशन का क्या होगा, कम होगा। क्यों? क्योंकि इसका रेट ऑफ इवेपोरेशन क्या है, ज्यादा है, इसका रेट ऑफ इवेपोरेशन क्या है, कम है। तो दोनों जो भी इक्विलिब्रियम में आएगा, प्योर लिक्विड का ज्यादा रहेगा और सोल्यूशन का क्या रहेगा, वो कम रहेगा। तो ये हो गया हमारा ग्राफ रेट वर्सेस टाइम होगा, ठीक है। तो यहाँ पे क्लियरली दिख रहा है हमें कि जो प्योर लिक्विड है, प्योर लिक्विड का ज्यादा है रेट और जो सोल्यूशन है उसका रेट क्या है, कम है। रेट किसका रेट है ये, ये है रेट ऑफ इवेपोरेशन और जो जो हमारा कंडेंसेशन है, जब दोनों क्या आएंगे, इक्विलिब्रियम के अंदर आएंगे, ठीक है। तो आप इसको लिख भी सकते हो ऐसे कि जो हमारा रेट ऑफ इवेपोरेशन की जो क्या आएंगे वो इक्विलिब्रियम के अंदर आएंगे, किसके साथ, रेट ऑफ कंडेंसेशन के साथ, ठीक है। तो जो ये लाइन है और ये लाइन है, ये इसी को ही रिप्रेजेंट कर रहे हैं। देखो यहाँ पे प्योर लिक्विड में क्या हो रहा है, ज्यादा आ रहे हैं, उसका रेट क्या है, ज्यादा है। अगर ज्यादा रेट है तो मतलब ज्यादा क्या है, वेपर है। ज्यादा रेट का मतलब क्या है, ज्यादा वेपर है। वहां पर सेकंड दस वेपर आ रहे हैं, यहाँ क्या आ रहा है, पर सेकंड आठ वेपर आ रहे हैं, तो वेपर क्या हो गया, ज्यादा हो गए। और जितने ज्यादा वेपर होंगे उतना ज्यादा क्या होगा, vapour pressure होगा, ठीक है। तो जो प्योर लिक्विड है, प्योर लिक्विड का जो vapour pressure होगा वो क्या होगा, ज्यादा होगा। जो सोल्यूशन है, सोल्यूशन का जो आ, जो प्रेशर होगा, vapour pressure होगा, वो क्या होगा, कम होगा, ओके।
ओके, तो हमने देखा कि कैसे जो हमारा जो सोल्यूशन है, सोल्यूशन का vapour pressure क्या होगा, कम होगा, और जो प्योर लिक्विड है, प्योर लिक्विड का vapour pressure क्या होगा, ज़्यादा होगा। ठीक है, अब देखते हैं, अब इसके डेरिवेशन करते हैं कि कैसे हम उसको कैलकुलेट कर सकते हैं, कैसे उसकी पर्टिकुलर वैल्यू है, जो भी हमें एक्सपेरिमेंटल डाटा से जो वैल्यूज है हम उसको कैसे कैलकुलेट करेंगे, क्या हमारे फॉर्मूलाज होंगे, जो डेरिवेशन है वो हम अब डिस्कस करेंगे। अब देखो, according to Raoult's law, Raoult's law ने क्या बोला था जब हमने सबसे पहले पढ़ा था, अकॉर्डिंग टू Raoult's law. देखो Raoult's law के बारे में हमने पढ़ा हुआ है कि Raoult's law क्या है, अगर हमें किसी का भी vapour pressure निकालना है, अगर हमें सोल्यूशन के अंदर किसी का भी vapour pressure निकालना है, so vapour pressure of any component is equal to mole fraction of that component multiplied by vapour pressure of that component in pure state. ये हमने पढ़ा हुआ है कि vapour pressure of any component in solution is equal to mole fraction of that component in solution multiplied by vapour pressure of that component in pure state. ठीक है, ओके। अब देखो मैं निकाल रहा हूं जो भी मेरा, जो मैंने सोल्यूशन बनाया था, सोल्यूशन के अंदर क्या था, वोलेटाइल तो सॉल्वेंट था और जो solute कैसा था वो नॉन वोलेटाइल था। ठीक है, तो मैं अगर वहां पे सॉल्वेंट का vapour pressure निकालूं, vapour pressure of solvent in solution, vapour pressure of solvent in solution किसके इक्वल होगा वो, mole fraction of solvent in solution, mole fraction of solvent in solution. कि अगर मेरे को मेरे को किसका निकालना है, मेरे को vapour pressure निकालना है सॉल्वेंट का सॉल्यूशन में। ऑब्वियसली मैं सॉल्वेंट का सॉल्यूशन में ही तो निकालूंगा, सॉल्यूशन की बात करते हैं ना Raoult's law में कि मेरे को vapour pressure निकालना है सॉल्वेंट का सॉल्यूशन में, तो वो किसके इक्वल होगा, mole fraction of solvent in solution, कि जो सॉल्यूशन के अंदर मोल फ्रैक्शन कितना है सॉल्वेंट का, और multiplied by vapour pressure of pure solvent, कि अगर मैं अलग से लूं सॉल्वेंट तो उसका vapour pressure कितना होगा। ठीक है, तो ये आ गया मेरे पास vapour pressure of solvent in solution is equal to mole fraction of solvent in solution multiplied by vapour pressure of pure solvent. ठीक है, यही क्या है हमारा Raoult's law है। क्लियर। अब देखो इसमें बहुत इंपॉर्टेंट मैं आपको आपको बात बता रहा हूँ कि जो भी मैंने सोल्यूशन लिया था, जो मेरा क्या था सोल्यूशन था, जो भी मेरा क्या था सोल्यूशन था। अब सोल्यूशन के अंदर क्या था, सोल्यूशन के अंदर सॉल्वेंट भी था और solute भी था, सोल्यूशन के अंदर सॉल्वेंट भी था और solute भी था। अब देखो यहाँ पे बात कर रहे हैं नॉन वोलेटाइल solute की, यहाँ पे हम किसकी बात कर रहे हैं, नॉन वोलेटाइल solute की। किसकी बात कर रहे हैं, नॉन वोलेटाइल solute की। अब देखो अगर जो मेरा solute है नॉन वोलेटाइल solute, अब देखो अगर मेरा जो solute है वो नॉन वोलेटाइल है, solute कैसा है वो नॉन वोलेटाइल है, ठीक है। अब solute का तो कोई vapour pressure होगा ही नहीं, अगर जो जो solute है वो क्या है नॉन वोलेटाइल है, तो solute का तो कोई प्रेशर होगा ही नहीं, ठीक है। अब जितना भी vapour pressure सॉल्यूशन का आएगा, जितना भी vapour pressure क्या आएगा, सॉल्यूशन का आएगा, वो किसकी वजह से आएगा, सॉल्वेंट की वजह से आएगा। जितना भी vapour pressure सॉल्यूशन का होगा वो किसकी वजह से होगा, वो सॉल्यूशन की वजह से होगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है, ये आपका पूरी कंसंट्रेशन होनी चाहिए। मैं आपको दोबारा बता रहा हूँ कि जितना भी vapour pressure होगा सॉल्वेंट का सॉल्यूशन में, जितना भी vapour pressure होगा सॉल्वेंट का सॉल्यूशन में, वही vapour pressure किसका होगा, सॉल्यूशन का होगा। जितना भी vapour pressure होगा सॉल्वेंट का सॉल्यूशन में, वही किसका होगा, vapour pressure सॉल्यूशन का होगा। ठीक है, मैं यहाँ पे सॉल्वेंट, प्योर सॉल्वेंट नहीं ले रहा, मैं ले रहा हूँ सॉल्यूशन के अंदर। जितना vapour pressure सॉल्वेंट का है सॉल्यूशन में, जितना vapour pressure सॉल्वेंट का है सॉल्यूशन में, वही क्या होगा, सॉल्यूशन का होगा। क्यों? क्योंकि, अ, जो ये जो सॉल्वेंट है, सॉल्वेंट ही क्या है हमारा, वोलेटाइल है। जितना vapour pressure वो एक्सर्ट करेगा सॉल्यूशन में, वही पूरे क्या है, सॉल्यूशन का है, वही पूरा क्या है, सॉल्यूशन का है। ठीक है, तो मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ, अ, vapour pressure of solvent in solution is equal to vapour pressure of solution. जितना vapour pressure का सॉल्वेंट का होगा सॉल्यूशन में, वही क्या होगा, vapour pressure सॉल्यूशन का होगा। ठीक है, मैं यहाँ पे प्योर सॉल्वेंट नहीं ले रहा, कभी आप कंफ्यूज हो कि सर आपने तो बताया था कि सॉल्वेंट का तो ज्यादा होता है और सॉल्यूशन का क्या होता है, कम होता है। होता है वो प्योर सॉल्वेंट का होता है। जब हम प्योर सॉल्वेंट को कंपेयर करें सॉल्यूशन से, यहां मैं कंपेयर करूं सॉल्वेंट का सॉल्यूशन में, जो सॉल्वेंट का सॉल्यूशन है vapour pressure होगा वही पूरे के पूरे सॉल्यूशन का होगा, क्योंकि जो हमारा solute है वो तो क्या है, नॉन वोलेटाइल है। solute कैसा है, नॉन वोलेटाइल है। ठीक है, तो मैं इसकी जगह ये पुट कर सकता हूं, vapour pressure solvent in solution की जगह मैं vapour pressure ऑफ सॉल्यूशन को पुट कर सकता हूं। ठीक है, तो यहाँ पे क्या आया, vapour pressure of solution is equal to mole fraction of solvent in solution multiplied by क्या आएगा, vapour pressure of pure solvent, vapour pressure of pure solvent. ठीक है, तो मेरी ये इक्वेशन आ गई है कि जो सॉल्वेंट का vapour pressure है सॉल्यूशन में, वही क्या होगा, सॉल्यूशन का vapour pressure होगा। सिंपल सी बात है। ठीक है ना, मैं अलग से प्योर सॉल्वेंट को कंपेयर नहीं कर रहा, कभी आप कंफ्यूज हो जाओ। ओके क्लियर। तो vapour pressure ऑफ सॉल्यूशन क्या आया, mole fraction of solvent in solution multiplied by vapour pressure of pure solvent. अगर मैं इसको लिखना चाहूँ, पीएस, पीएस क्या है, पीएस है vapour pressure of solution is equal to mole fraction of solvent in solution one. मैंने आपको पहले बताया था कि जब मैं वन, वन लिखता हूँ, वन का मतलब क्या है, सॉल्वेंट है, टू का मतलब क्या है, solute है। वन का मतलब सॉल्वेंट, टू का मतलब solute. तो mole fraction of solvent in solution मतलब एक्स वन, ठीक है, इनटू में क्या है, vapour pressure of pure liquid, वो क्या आएगा, पी नोट आ जाएगा। तो ये क्या हो गया हमारा P S is equal to X one plus X one into P naught. इसको मैंने सिंबल्स की फॉर्म में लिख दिया ना। और vapour pressure solution क्या होगा, पी एस होगा। मोल फ्रैक्शन क्या होगा, एक्स वन होगा। और प्योर लिक्विड जो प्योर सॉल्वेंट है उसका vapour pressure क्या होगा, पी नोट होगा। उसका vapour pressure क्या होगा, पी नोट होगा वो, ठीक है। अब देखो जो पी नोट है, पी नोट तो क्या होता है, कांस्टेंट होता है, उसकी एक पर्टिकुलर वैल्यू होती है। जो पी नोट होता है वो क्या होता है, कांस्टेंट होता है, उसकी क्या होती है, पर्टिकुलर वैल्यू होती है। जो पी नोट है, पी नोट तो क्या है, एक कांस्टेंट है, उसकी एक फिक्स क्या है, वैल्यू है। अब अगर ये कांस्टेंट है तो इसका मतलब है कि जो पी एस है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है किसके, एक्स वन के। जो पी एस है वो क्या है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है किसके, एक्स वन के। एक्स वन क्या है, mole fraction of solvent, mole fraction of solvent. Clear. तो यहाँ बोल सकते हैं कि जो vapour pressure ऑफ सॉल्यूशन है, vapour pressure of solution is directly proportional to, vapour pressure of solution is directly proportional to mole fraction of, mole fraction of solvent in solution, mole fraction of solvent in solution. ये जो vapour pressure सॉल्यूशन का आएगा वो किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, mole fraction of solvent in solution. Obviously जितना ज्यादा मेरा सॉल्वेंट होगा, जितना ज्यादा क्या होगा मेरा सॉल्वेंट होगा, उतना ज्यादा क्या होगा, vapour pressure होगा। जितना ज्यादा सॉल्वेंट का मतलब है कि solute उतना क्या होगा, कम होगा, और जितना कम solute होगा vapour pressure उतना क्या होगा, ज्यादा होगा। solute जितना ज्यादा होगा या फिर सॉल्वेंट उतना क्या होगा, कम होगा, तो vapour pressure क्या होगा, कम होगा, ठीक है। तो अगर मैं इसका ग्राफ ड्रॉ करना चाहूँ, यहाँ पे क्या आएगा, मोल फ्रैक्शन ऑफ सॉल्वेंट, ठीक है, और यहाँ पे क्या आएगा, PS, vapour pressure of solution. Graph क्या बनेगा, ग्राफ बनेगा डायरेक्टली, क्योंकि दोनों क्या है, डायरेक्टली है। जितना ज्यादा मोल फ्रैक्शन सॉल्वेंट का होगा सॉल्यूशन के अंदर, सॉल्वेंट इन सॉल्यूशन, ये ध्यान रखना, अलग से बात नहीं कर रहा, वही क्या होगा, vapour pressure हमारा सॉल्यूशन का उतना ही क्या होगा, ऑब्वियसली ज्यादा होगा। सॉल्वेंट ज्यादा होने का मतलब है कि solute क्या है, कम है। सॉल्वेंट ज्यादा होने का मतलब क्या है, solute कम है, तो मतलब हमने थोड़ा सा solute ऐड किया है, ठीक है, तो vapour pressure क्या होगा, ज्यादा होगा। क्लियर, ओके। तो एक बार इसको आप आ, करो, नोट डाउन करो, फिर मैं आपको आगे जो इसकी डेरिवेशन है वो आगे उसको डेरिवेशन को एक्सटेंड करता हूँ, ठीक है। तो यहाँ तक जो, यहाँ तक क्या आया हमारा, यहाँ तक हमने देखा कि जो पी एस है, पी एस किसके इक्वल है, X one into P naught. P S किसके इक्वल है, X one into P naught है, ठीक है। तो आगे जो हम डेरिवेशन करेंगे, आगे जो हम करेंगे इससे आगे फॉरवर्ड करेंगे उसको, ओके। तो जो हमारा रिजल्ट आया था, रिजल्ट क्या आया था, वो आया था vapour pressure of solution is equal to mole fraction of solvent into vapour pressure of pure liquid या फिर प्योर सॉल्वेंट। तो ये आ गया था यहाँ पे, ठीक है। अब देखो।
मैं कर रहा हूँ यहाँ पे जो पी एस है, पी एस अपॉन में पी नोट कर दिया मैंने, मैं पी नोट है उसको मैं यहाँ पे ले आया, तो किसके इक्वल हो गया वो, एक्स वन के इक्वल हो गया। किसके इक्वल हो गया वो, एक्स वन के इक्वल हो गया, ठीक है। एक्स वन क्या है, एक्स वन है mole fraction of solvent, X one क्या है, मोल फ्रैक्शन ऑफ सॉल्वेंट। तो P S upon P naught, X one को मैं लिख सकता हूँ एन वन अपॉन में N one plus N two. X one क्या है मेरा मोल फ्रैक्शन है। मोल फ्रैक्शन क्या होता है, मोल फ्रैक्शन जिसका भी हम निकाल रहे हैं ऊपर उसके मोल्स आएंगे और नीचे क्या आएंगे, टोटल मोल्स आएंगे। जिसका भी मोल फ्रैक्शन मैं निकाल रहा हूँ ऊपर उसके मोल्स आएंगे, नीचे क्या आएंगे, टोटल मोल्स आएंगे यहाँ पे, ठीक है। तो ये हो गया। अब देखो, अब मैं क्या करूँगा, जो दोनों तरफ है ना, दोनों तरफ वन में से सब्ट्रैक्ट करूँगा, मतलब मैं करूँगा one minus P S by P naught, दोनों तरफ लेफ्ट हैंड साइड भी और राइट हैंड साइड भी दोनों तरफ वन में से क्या करूँगा, सब्ट्रैक्ट करूँगा। यहाँ पे होगा one minus N one upon में N one plus N two, one minus P S by P naught is equal to one minus N one by N one plus N two, ठीक है। यहाँ पे मैं एलसीएम लूंगा, एलसीएम लेने पे क्या आएगा, P, P naught, P naught को थोड़ा यहाँ पे लिखो, P naught minus P S upon में क्या आ जाएगा, पी नोट आएगा। यहाँ पे जब एलसीएम लोगे तो यहाँ पे क्या आएगा, P naught minus P S by P naught. यहाँ पे क्या आएगा, यहाँ पे आएगा आपका N one plus N two, minus में क्या है एन वन और अपॉन में क्या आएगा N one plus N two. N one से और एन वन क्या हो गया, कैंसिल आउट हो गया। एन वन से एन वन क्या हो गया, कैंसिल आउट हो गया, ठीक है। यहाँ पे जो रिजल्ट है, रिजल्ट क्या आया, रिजल्ट आया कि P naught minus P S upon में P naught is equal to N two upon में N one plus N two, N two upon में N one plus N two आ गया, ठीक है। और P naught minus P S upon में पी नोट, देखो N two upon N one plus N two, अब क्या बन गया ये, ऊपर मोल्स किसके आ रहे हैं, solute के आ रहे हैं, तो ये बन गया मेरा एक्स टू। एक्स टू मतलब mole fraction of solute, mole fraction of solute बन गया ये, ठीक है। अब देखो जो पी नोट मेरा P naught minus P S है ना, P naught minus P S है, इसी को ही हम बोलते हैं P naught minus P S, इसी को हम बोलते हैं lowering in vapour pressure, lowering in vapour pressure. देखो पी नोट क्या है, पी नोट है मेरा प्योर सॉल्वेंट का प्रेशर, प्योर लिक्विड का प्रेशर, और पी एस क्या है, पी एस है सॉल्यूशन का प्रेशर। पी नोट है प्योर लिक्विड का और पी एस क्या है सॉल्यूशन का। मैंने बताया था ना पी एस क्या होगा, हमेशा कम होगा और पी नोट हमेशा क्या होगा, ज्यादा होगा, ठीक है। अगर हम नॉन वोलेटाइल solute को ले रहे हैं, क्लियर। Let's say कि जैसे पी नोट है, पी नोट का हंड्रेड है, सॉल्यूशन का कितना है एट्टी आ गया, तो कितना कम हो गया, ट्वेंटी कम हो गया ना, तो यही होगा लोवरिंग इन vapour pressure कि कितना क्या हो गया, कम हो चुका है। तो कैसे निकालेंगे, P naught minus P S, और इसी को ही हम लिखते हैं delta of P. Delta of P क्या होगा, P naught minus P S, कि जो मेरा vapour pressure है वो कितना वो क्या हो गया, कम हो गया, तो कितना वो लोअर हो गया, कितना वो डिक्रीज हो गया, ठीक है, ओके। तो अगर सिर्फ मैं इतनी टर्म लूँ, इतनी टर्म तो मैं बोलूंगा लोवरिंग इन vapour pressure, ठीक है। बट अगर मैं ले रहा हूँ P naught minus P S upon में पी नोट, या फिर इसको बोल दूँ मैं ऊपर वाला तो क्या आएगा डेल्टा पी अपॉन में पी नोट, इसको हम बोलेंगे relative lowering in vapour pressure, relative lowering in vapour pressure, ठीक है। देखो रिलेटिव लोवरिंग का मतलब क्या है, रिलेटिव टर्म में किस, हम किसी से रिलेट कर रहे हैं, किसी के हम रिलेटिव बात कर रहे हैं, ठीक है। देखो ये ऊपर वाला तो आगे कितना डिक्रीज हुआ, किसके कंपैरिजन में, प्योर लिक्विड के कंपैरिजन में तो बात करेंगे ना हम कि प्योर लिक्विड में जैसे हमने solute को ऐड किया था कम हो गया, कितना कम हुआ ऊपर वाला, किसके कंपैरिजन में कम हुआ, लिक्विड के कंपैरिजन में। तो अब इसको बोलेंगे हम relative lowering in vapour pressure. बहुत इंपॉर्टेंट टर्म है, एग्जाम में कई बार हम गलती करते हैं, हमें निकालना है, अ, लोवरिंग इन vapour pressure, तो हम सिर्फ निकालेंगे P naught minus P S. अगर हमें निकालना है लोवरिंग इन vapour pressure तो हम निकालेंगे P naught minus P S. अगर हमें निकालना है relative lowering in vapour pressure तो हम निकालेंगे P naught minus P S by P naught, ठीक है ना। लोवरिंग इन vapour pressure क्या होगा, P naught minus P S, कितना डिक्रीज हुआ, सिंपल सी बात है। Relative lowering in vapour pressure किसके कंपैरिजन में, प्योर लिक्विड के कंपैरिजन में कितना कम हुआ, तो क्या होगा P naught minus P S by में पी नोट, वो क्या हो जाएगा मेरा relative lowering in vapour pressure हो जाएगा, ठीक है, relative lowering in vapour pressure, clear, okay. अब देखो जो मेरा relative lowering in vapour pressure है, ये क्या हो गया, relative lowering in vapour pressure, इतना टर्म क्या है पूरी relative lowering in vapour pressure. अब देखो relative lowering in vapour pressure किसके इक्वल है, वो मोल फ्रैक्शन ऑफ solute के, किसके इक्वल है, मोल फ्रैक्शन ऑफ solute के। अब देखो, अब आ जाओ, अब हमें इसको प्रूव करना है कि क्या ये colligative property है या फिर ये नहीं है, क्या ये colligative property है या फिर ये नहीं है। colligative property की कंडीशन क्या थी कि वो अमाउंट ऑफ solute के ऊपर डिपेंड करेगी। अब देखो relative lowering in vapour pressure किसके डायरेक्टली किसके इक्वल आ गई है, मोल फ्रैक्शन ऑफ solute के, किसके इक्वल आ गया है, मोल फ्रैक्शन ऑफ solute के, ठीक है। तो ये क्या होगी फिर हमारी colligative property होगी, ठीक है। So relative lowering in vapour pressure, relative lowering in vapour pressure is equal to mole fraction of solute, mole fraction of solute in solution, mole fraction of solute in solution. Hence this is a colligative properties. ये क्या होगी, colligative properties होगी, ठीक है। क्यों होगी, क्योंकि जो relative lowering in vapour pressure मतलब पूरे की बात कर रहा हूँ, किसके इक्वल आ गया, मोल फ्रैक्शन ऑफ solute. जितना मोल फ्रैक्शन solute का क्या होगा ज्यादा होगा, जितना मोल फ्रैक्शन solute का क्या होगा ज्यादा होगा, उतना vapour pressure क्या होगा कम होगा, उतना vapour pressure क्या होगा कम होगा, ठीक है। तो जो relative lowering in vapour pressure है वो किसके इक्वल है, वो हमारा मोल फ्रैक्शन है वो solute के इक्वल है, इसलिए ये क्या है हमारी colligative property है ये। क्लियर, ओके क्लियर। अब देखो इसमें हम थोड़ा सा और एक्सटेंड, एक्सटेंड कर सकते हैं उसको, कैसे एक्सटेंड कर सकते हैं, देखो जो मेरा P naught minus P S upon P naught किसके इक्वल आ गया, ये, ये आ गया एक्स टू के इक्वल, किसके इक्वल आ गया, ये एक्स टू के इक्वल आ गया। अब एक्स टू तो क्या है, एक्स टू तो हमने अभी पढ़ा है, एन टू अपॉन में N one plus N two, X two तो क्या है N two upon में N one plus N two है, ठीक है। अब देखो ये मेरा यहाँ पे फॉर्मूला आ गया। अब कई बार होता क्या है कि जैसे हमें जो solute है ना, solute बहुत कम गिवन होता है, solute क्या होता है, बहुत कम गिवन होता है, ठीक है। तो जब solute को बहुत कम है ना, तो इसकी कैलकुलेशन हमें निकालना बहुत मुश्किल हो जाती है। मतलब यहाँ पे क्या करना पड़ता है, हमें बहुत कैलकुलेशन करनी पड़ती है, बिना कैलकुलेटर के थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, ठीक है। तो हम यहाँ पे क्या करते हैं कि for very dilute solution, for dilute solution, हमने भी बात की ना, जो colligative property है वो डाइल्यूट सॉल्यूशन के लिए एप्लीकेबल है, ठीक है। अगर डाइल्यूट सॉल्यूशन है हमारा, ठीक है, तो डाइल्यूट सॉल्यूशन के केस में क्या होगा, जो डिनोमिनेटर में जो N2 है ना, जो डिनोमिनेटर के अंदर N2 है उसको हम क्या कर देंगे, नेग्लेक्ट कर देंगे। जो डिनोमिनेटर के अंदर N2 है उसको हम क्या कर देंगे, नेग्लेक्ट कर देंगे, ठीक है। ये हमने पहले भी किया हुआ है कि अगर solute हमारा बहुत ज़्यादा कम होता है, अगर solute बहुत ज़्यादा ही कम है, ठीक है, तो मोल फ्रैक्शन के अंदर जो डिनोमिनेटर के अंदर N2 आता है उसको हम नेग्लेक्ट कर देते हैं, कैलकुलेशन को थोड़ा ईजी करने के लिए। कितना डाइल्यूट होना चाहिए, फाइव परसेंट से कम होना चाहिए। कितना डाइल्यूट होना चाहिए, फाइव परसेंट से क्या होना चाहिए, कम होना चाहिए। जैसे कि अगर हमारा हंड्रेड हंड्रेड ग्राम है टोटल सॉल्यूशन, ठीक है, तो नाइन्टी सिक्स ग्राम अगर लेट से कि हमारा सॉल्वेंट है और फोर ग्राम क्या है हमारा solute है, तो हम उसको डाइल्यूट सॉल्यूशन में काउंट करते हैं, ठीक है। एक आइडिया बता रहा हूँ आपको, ठीक है, आपको पता नहीं चलेगा कि कहाँ पर कौन सा डाइल्यूट सॉल्यूशन है, कौन सा आ, थोड़ा डाइल्यूट सॉल्यूशन नहीं है, कहाँ पे नेग्लेक्ट करना है, कहाँ पे नेग्लेक्ट नहीं करना है, ठीक है। तो अगर पाँच परसेंट से कम सॉल्यूशन है तो क्या कर दोगे, नेग्लेक्ट नेग्लेक्ट कर दोगे, ठीक है। लेट से कि नाइन्टी ग्राम तो क्या है सॉल्वेंट है, टेन ग्राम क्या है solute है, तो, तो टेन परसेंट सोल्यूशन हो गया, तब उस केस में नेग्लेक्ट नहीं करोगे, ठीक है। नेग्लेक्ट करोगे तो क्या आएगा, P naught minus P S upon P naught is equal to N two upon, ये तो नेग्लेक्ट हो गई, क्या टर्म बची है एन वन, ये आ गया हमारे टर्म, ठीक है। Number of moles of solute upon number of moles of solvent, ठीक है। अब हमें पता है कि एन टू क्या होता है, नंबर ऑफ मोल्स कैसे निकालते हैं, गिवन मास अपॉन में मोलर मास। एन वन कैसे निकालेंगे, given mass of solvent upon में मोलर मास ऑफ सॉल्वेंट। इसको यहाँ पुट कर देते हैं। So P naught minus P S upon P naught, N two क्या होगा, डब्ल्यू टू अपॉन में molar mass of two upon में क्या आएगा, एन एन वन क्या होगा, डब्ल्यू वन अपॉन में मोलर मास ऑफ सॉल्वेंट, ठीक है। So ultimately P naught minus P S upon P naught क्या आ गया, डब्ल्यू टू अपॉन में molar mass of solute into में मोलर मास तो कहाँ चल जाएगा, ऊपर चल जाएगा, अपॉन में क्या आएगा, डब्ल्यू वन आ गया, ठीक है। तो मेरा लास्ट में फाइनली ये रिलेशन आ गया, ये रिलेशन आ गया यहाँ पर, ठीक है। फिर भी मैं बता रहा हूँ आपको, जो गिवन है उसके अकॉर्डिंग चलना है। अगर मोल्स गिवन है तो मोल्स के अकॉर्डिंग फॉर्मूला लगाना है, या तो ये लगाना है या फिर ये लगाना है। अगर डाइल्यूट है तो ये लगाओगे, अगर डाइल्यूट नहीं है तो फिर ये लगाओगे, ठीक है। अगर जैसे आपके पास एमसीक्यू क्वेश्चन आएंगे तो एमसीक्यू क्वेश्चन में आप देखोगे ना जो ऑप्शन है ना, ऑप्शन में थोड़ा डिफरेंस होगा, जैसे पाँच दस पंद्रह, मतलब डिफरेंस होगा। तो उस केस में आप डाइल्यूट निकालो, डाइल्यूट से अगर वैल्यू आपकी एग्जैक्ट नहीं आ रही तो जो आसपास वैल्यू है ना बिल्कुल वो आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगर आपको यहाँ पे कैलकुलेशन ज़्यादा नहीं करनी तो, ठीक है। और अगर आपको नंबर ऑफ मोल्स गिवन नहीं है बट आपको क्या गिवन है, आपको वेट मोलर मास गिवन है, तब आप इस फॉर्मूले का यहाँ पर यूज़ करोगे, ठीक है। ऐसे ही ये वाला चीज़ आप इसमें भी कर सकते हो, क्लियर। और अगर आपको डायरेक्टली मोल फ्रैक्शन गिवन है तब तो आप डायरेक्टली निकाल लोगे। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, अगर आपको लोवरिंग इन vapour pressure निकालना है तब तो निकालोगे P naught minus P S, P naught minus P S. But अगर आपको relative lowering in vapour pressure निकालना है तब आप पूरा निकालोगे P naught minus P S by P naught. बहुत इंपॉर्टेंट बात है, आपने ध्यान रखनी है, ठीक है। लोवरिंग इन vapour pressure निकालोगे तो P naught minus P S कितना कम हुआ, रिलेटिव लोवरिंग निकालोगे तो P naught minus P S by P naught, तब आपको ये कैलकुलेट करना है, ठीक है। सो उसके अकॉर्डिंग जो क्वेश्चन के अंदर गिवन है और उसी के अकॉर्डिंग आपने करना है, ठीक है। कई बार आपको वैल्यू भी गिवन होगी कि relative lowering in vapour pressure इतना है तो पूरी की पूरी वैल्यू इतनी है, या फिर लोवरिंग इन vapour pressure इतना है तो फिर इसकी वैल्यू इतनी है, ठीक है। उसके अकॉर्डिंग आपने करना है, clear. So this is all about relative lowering in vapour pressure या फिर Raoult's law for non volatile solute है, ठीक है। तो यहाँ से आप इजीली कैलकुलेट कर सकते हो। अब देखो होता क्या है कि कई बार ना हमें कंफ्यूजन होती है, कई बार क्या हमेशा ही होगी ये, ठीक है। कंफ्यूजन क्या होती है कि हम ये फॉर्मूला यूज़ करें या फिर ये फॉर्मूला यूज़ करें। कंफ्यूजन ये होती है ना कि या फिर ये फॉर्मूला यूज़ करें या फिर ये फॉर्मूला यूज़ करें। अगर ये फॉर्मूला यूज़ करते हैं तो कैलकुलेशन ज़्यादा है, ये फॉर्मूला यूज़ करते हैं कहीं बार आंसर सही नहीं आया तो दोबारा से हमें ये कैलकुलेशन ना करनी पड़ जाए, ठीक है ना। ये हमेशा माइंड में कंफ्यूजन रहेगी कि ये फॉर्मूला यूज़ करें या फिर ये फॉर्मूला यूज़ करें। वहाँ पे कैलकुलेशन ज़्यादा होती है, यहाँ पे कैलकुलेशन कम होती है, बट क्या पता हमारा जो आंसर आंसर करेक्ट ना आए, आंसर आसपास ना हो, थोड़ा दूर हो, तो वहाँ पे हमें थोड़ी प्रॉब्लम भी हो जाती है, ठीक है। तो मैं अब आपको सिर्फ एक फॉर्मूला ड्राइव कर रहा हूँ जो हमेशा लगेगा, कहीं मर्जी लगाओ सब जगह लगेगा, वहाँ पे आपको नेग्लेक्ट करने की ज़रूरत नहीं है, ओके। देखो जो मैं आपको फॉर्मूला बताऊंगा, यहाँ पे फॉर्मूला ड्राइव करेंगे हम, वहाँ पे आपको कुछ भी नेग्लेक्ट करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। बिना नेग्लेक्ट करें आप फॉर्मूला भी सिंपल हो जाएगा और आप उसकी वैल्यू भी क्या कर लोगे, इजीली कैलकुलेट कर लोगे, ठीक है। देखो हम हमारा फॉर्मूला क्या आया था, हमारा फॉर्मूला ये आया था कि P naught minus P S upon P naught किसके इक्वल था, ये एक्स टू के इक्वल था। P naught minus P S by P naught किसके इक्वल था, एक्स टू के इक्वल था, ठीक है। So P naught minus P S upon P naught, X two क्या होता है, N two upon N one plus N two. X two क्या होता है, N two upon N one plus N two होता है, ठीक है। मैं करूँ, मैंने इसको रिवर्स करूँ, मैं इसका रेसिप्रोकल ले रहा हूँ। रेसिप्रोकल लेने पे क्या होगा, मेरा पी नोट है ऊपर चल जाएगा, मतलब पी नोट को मैं ऊपर कर रहा हूँ और P naught minus P S को क्या कर रहा हूँ मैं, नीचे कर रहा हूँ, ठीक है। ऐसे ही मैं N one plus N two को ऊपर करूँगा और एन टू को क्या आएगा, वो नीचे आ जाएगा, ठीक है। एक तरह से क्रॉस मल्टीप्लाई भी लगा सकते हो कि पी नोट यहाँ चला गया, P naught minus P S यहाँ आ गया, N one plus N two यहाँ चला गया और एन टू क्या आ गया, यहाँ पे आ गया, ठीक है। ये हो गया मेरा। ओके, अब मैं यहाँ पे क्या करूँगा, डिनोमिनेटर को सेपरेट करूँगा, P naught upon P naught minus P S, N one plus N two, N one by N two, denominator क्या हो गया, सेपरेट होंगे, plus N two by N two, तो एन टू से एन टू क्या हो गया, कैंसिल हो गया, तो कितना आ गया यहाँ पे, वन आ गया, ठीक है। तो यहाँ पे क्या आ गया, P naught upon P naught by P S is equal to N one plus N two plus one, N one plus N two क्या आ गया, प्लस वन आ गया यहाँ पे, ठीक है। देखो पी नोट अपॉन में P naught minus P S, P naught upon P naught minus P S is equal to क्या आ गया, N one by N two plus one, N one by N two plus one. अब जो ये प्लस वन है इधर आके क्या हो जाएगा, minus one, P naught upon P naught minus P S minus one is equal to N one by N two, ठीक है। अब यहाँ पे क्या लूँगा मैं, एलसीएम लूँगा, एलसीएम कितना आएगा मेरा, P naught minus P S आएगा। यहाँ पे क्या होगा, P naught minus P naught minus P S is equal to N one by N two, ठीक है। यहाँ पे क्या हो गया, एलसीएम ले लिया, एलसीएम लेने पे क्या आ गया, P naught minus P S, बाहर माइनस है, अंदर मल्टीप्लाई करेंगे तो P naught minus P naught और माइनस माइनस क्या हो गया, plus P S upon P naught minus P S is equal to N one by N two. P naught से पी नोट क्या हो गया, कैंसिल हो गया, ठीक है। अल्टीमेटली क्या बचा, P S upon P naught minus P S is equal to N one by N two. क्या बचा, P S upon P naught minus P S is equal to N one by N two बचा, ठीक है। अब मैं क्या करूंगा, मैं इसको भी क्या करूंगा, इसको भी क्रॉस मल्टीप्लाई करूंगा, मतलब या फिर ये लगा लो कि डिनोमिनेटर न्यूमरेटर में जाएगा, न्यूमरेटर कहाँ जाएगा, डिनोमिनेटर में आएगा, ठीक है। सो क्या आ जाएगा, P naught minus P S upon में P S, P naught minus P S ऊपर चला गया और पी एस क्या आ गया, नीचे आ गया, is equal to ये भी तो होगा फिर एन टू बाई में क्या आएगा, एन वन आएगा, एन टू बाई में एन वन आएगा। ये जो फॉर्मूला है इस फॉर्मूले में अंदर हमने कुछ नेग्लेक्ट किया नहीं किया, तो अरे कैलकुलेशन भी क्या होगी, इजी होगी है। इससे इस फॉर्मूले से कैलकुलेशन भी इजी होगी और हमें कुछ भी नेग्लेक्ट नहीं करना पड़ेगा। आपने ये फॉर्मूला यूज करना है, P naught minus P S by P S is equal to N two by N one is equal to N two by N one. आपने इस फॉर्मूले को यूज करना है, ठीक है। हमारा पहले वाला फॉर्मूला क्या था, पहले वाला फॉर्मूला था हमारा P naught minus P S upon P naught, P naught minus P S by P naught is equal to क्या था वो, is equal to था एन टू बाई में N one plus N two. ये हमारा फॉर्मूला था पहले वाला, P naught minus P S by P naught is equal to N two by N one plus N two था, ठीक है। अब देखो वहाँ पे हमें अगर वहाँ पे हम एन टू को नेग्लेक्ट करते तो हमारा फॉर्मूला ये बन जाता, ठीक है। यहाँ पे क्या है, यहाँ पे डिनोमिनेटर के अंदर है पी एस, यहाँ पे क्या था, पी नोट था, यही फर्क है बस। यहाँ पे पी एस था, यहाँ पे क्या था, पी नोट था। वैल्यू बिल्कुल सेम आएगी। अगर आप नेग्लेक्ट करना नहीं चाहते, अगर आपको लग रहा है कि नहीं हमारा आंसर गलत आएगा, होता है ये जो मैंने पहले दो फॉर्मूले बताए थे उनमें यही कमी है कि अगर हम उससे जा रहे हैं तो वहाँ कैलकुलेशन बड़ी हो रही है, अगर हम उसको नेग्लेक्ट करते हैं तो हमारा मन में रहता है कि आंसर कहीं ना कहीं गलत आया, थोड़ा ज़्यादा चेंज आ गया, ज़्यादा फर्क आ गया तो हम गलत हो जाएगा वो, ठीक है। बट इस फॉर्मूले के अंदर हमें कुछ भी नेग्लेक्ट नहीं करना और हमारी कैलकुलेशन भी क्या हो रही है, बिल्कुल ईजी हो रही है। बट इसकी भी एक लिमिटेशन है। लिमिटेशन ये है कि आपको ध्यान रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट बात है ये, remember this is not, remember this is not relative lowering in vapour pressure. अगर आपको क्वेश्चन के अंदर relative lowering in vapour pressure निकालना है तब आप इस फॉर्मूले का यूज नहीं कर सकते, क्योंकि relative lowering in vapour pressure क्या होता है, P naught minus P S by P naught, कि कितना प्रेशर डिक्रीज हुआ, कितना प्रेशर डिक्रीज हुआ, किसके कंपैरिजन में, सॉल्वेंट के कंपैरिजन में, सॉल्यूशन के कंपैरिजन में नहीं, सॉल्वेंट के कंपैरिजन में कितना कम हुआ, तो वो relative lowering in vapour pressure वही है। ये relative lowering in vapour pressure नहीं है। तो अगर आपको relative lowering in vapour pressure निकालना है तब आप इस फॉर्मूले का यूज नहीं करोगे। लिख लो, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट बात है, सब जगह फॉर्मूला लगेगा ये एक्सेप्ट एक जगह। अगर relative lowering in vapour pressure निकालना है तब आप इस फॉर्मूले का यूज नहीं करोगे, तब आप उससे ही निकालोगे, ठीक है। अगर आपको normal lowering in vapour pressure निकालना है तब आप इसे निकाल सकते हो, P naught minus P S है इसके अंदर, but relative lowering in vapour pressure तो क्या है, ये है पूरी की पूरी टर्म है relative lowering in vapour pressure, ये relative lowering in vapour pressure नहीं है, क्लियर। तब आप इस फॉर्मूले का यूज नहीं कर सकते। समझ आ गया? ओके ओके। अब मैं क्या कर रहा हूँ, इसको इसको मैं मोलालिटी के टर्म्स में करूंगा। So P naught minus P S upon में P S is equal to, देखो N two by N one है, N two by N one, N two को तो मैं सेम रख रहा हूँ, एन टू को तो मैं क्या रख रहा हूँ, सेम रख रहा हूँ। एन वन को मैंने पुट कर दिया डब्ल्यू वन अपॉन में molar mass of one, W one upon में molar mass of one. So P naught minus P S upon P S is equal to N two by W one, N two by W one, ठीक है। और डब्ल्यू वन क्या होगा, अब ऑब्वियसली अब जब नंबर ऑफ मोल्स निकालते हैं तो गिवन मास में मोलर मास करते हैं, तो जो गिवन मास होता है वो ग्राम्स के अंदर होता है, किसमें होता है, ग्राम्स में होता है, ठीक है। ओके, देखो मोलैलिटी का फॉर्मूला क्या होता है, मोलैलिटी का, मोलैलिटी का फॉर्मूला होता है number of moles of solute, weight of solvent in gram, अगर ग्राम के अंदर तो यहाँ पे क्या करेंगे, थाउजेंड करेंगे। ये हमारा मोलैलिटी का फॉर्मूला है, ठीक है। नंबर ऑफ मोल solute भी है, गिवन मास सॉल्वेंट का भी है, इनटू में थाउजेंड करना है बस हमें, ठीक है। और वैसे तो जो ये है मोलर मास मेरा वन ऊपर चला जाएगा, ठीक है। अब मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पे थाउजेंड से ही मल्टीप्लाई कर रहा हूँ और थाउजेंड से क्या कर रहा हूँ मैं, डिवाइड कर रहा हूँ। थाउजेंड से ही मल्टीप्लाई कर रहा हूँ, थाउजेंड से क्या कर रहा हूँ, डिवाइड कर रहा हूँ। So P naught minus P S upon P S is equal to N two by W one, ये थाउजेंड मैं इसके साथ लिख रहा हूँ, और इंटू में क्या आएगा, molar mass of one upon में थाउजेंड आ गया। इतनी टर्म पूरी की पूरी क्या बन गई है, मोलैलिटी बन गई है। इतनी टर्म पूरी की पूरी क्या बन गई है, मोलैलिटी बन गई है, ठीक है। So P naught minus P S upon P S किसकी को लाएगा, मोलैलिटी इंटू में molar mass of one upon में thousand, molar mass of one upon में थाउजेंड, ठीक है। तो ये फॉर्मूला आपने तब यूज़ करना है अगर आपको मोलैलिटी निकालनी है, या फिर आपको मोलैलिटी गिवन है और आपको कुछ भी पी नोट निकालना है, पी एस निकालना है या कुछ भी निकालना है, ठीक है, except relative lowering in vapour pressure, तब भी ये फॉर्मूला क्या होगा, एप्लीकेबल होगा, ठीक है। अब फॉर्मूले तो मैंने बहुत बता दिए, कम से कम आपको चार पांच फॉर्मूले बता दिए कि कब कौन सा यूज़ करना है, ठीक है। इसके बाद हम कुछ क्वेश्चंस करेंगे इस वीडियो के बाद, इस क्वेश्चन चार पांच क्वेश्चंस करेंगे उसमें, तो आपको क्लियर हो जाएगा कि हमें कैसे कैसे फॉर्मूले का यूज़ करना है, ठीक है। फिर उसके बाद आपको एक डीपीपी मिलेगी और उसके अंदर दस से पंद्रह क्वेश्चंस होंगे, तो आप वो सोल्व करोगे तो फिर आपको आइडिया लग जाएगा कि कब कौन सा फॉर्मूला यूज़ करना है, ठीक है। तो यहाँ पे आ गया ना P naught minus P S by P S is equal to molality into molar mass of one, one मतलब सॉल्वेंट अपॉन थाउजेंड। तो यहाँ से एक फॉर्मूला ये आ गया, ठीक है। इसके अंदर एक छोटा सा ग्राफ है, आ, बिल्कुल सिंपल सा ग्राफ में ड्रॉ कर देता हूँ। देखो यहाँ पे मेरा जो सॉल्वेंट है, यहाँ पे मेरा सॉल्वेंट हंड्रेड परसेंट है। यहाँ पे मैं आपके बारे में ए बी नहीं ले रहा, यहाँ पे सॉल्वेंट और solute ले रहा हूँ। यहाँ पे सॉल्वेंट क्या है, हंड्रेड परसेंट है, और solute क्या है यहाँ पे, जीरो परसेंट है। सॉल्वेंट हंड्रेड परसेंट है, solute क्या है, जीरो परसेंट है, ठीक है। यहाँ पे मेरा जो solute है वो कितना है, हंड्रेड परसेंट है। solute कितना है वो हंड्रेड परसेंट है, और जो सॉल्वेंट है वो जीरो है यहाँ पे, ठीक है। अब देखो जब solute हंड्रेड परसेंट है, solute तो कैसा है यहाँ पे, नॉन वोलेटाइल है। solute तो कैसा है यहाँ पे, नॉन वोलेटाइल है। अगर सारा का सारा solute होगा नॉन वोलेटाइल तो कोई भी प्रेशर नहीं होगा, क्योंकि एक भी वेपर नहीं बनेंगे ऑब्वियसली। जब solute ही सारा का सारा होगा तो कोई भी वेपर नहीं बनेंगे, तो vapour pressure भी क्या होगा, जीरो होगा। जब सारा का सारा सॉल्वेंट होगा तो उसमें solute नहीं होगा तो वो क्या होगा, vapour pressure हमारा किसका आएगा, प्योर का आएगा। vapour pressure किसका आएगा हमारा, प्योर का आएगा, ठीक है। तो वही है कि ये हमारे ग्राफ बनेगा। जैसे जैसे हम solute को ऐड करते जाएंगे, जैसे जैसे हम solute बढ़ाते जाएंगे तो vapour pressure सॉल्यूशन का क्या होता रहेगा, कम होता रहेगा, ठीक है। Let's say कि ये मेरी कंसंट्रेशन है, ये मैंने कोई एक, एक कंपोजिशन ले ली है जहाँ पे सॉल्वेंट ज़्यादा है और solute क्या है, कम है। सॉल्वेंट ज़्यादा है, solute क्या है, कम है ना। सॉल्वेंट की तरफ है तो सॉल्वेंट क्या हुआ, ज़्यादा हुआ, तो इसके ऊपर ये मेरा क्या आएगा, vapour pressure of solution आ जाएगा। क्या आ जाएगा, vapour pressure of solution आ जाएगा, ठीक है। अगर 100% सॉल्वेंट है तो vapour pressure प्योर का, अगर solute 100% है तो vapour pressure जीरो, कोई भी vapour pressure नहीं होगा। अगर इनमें से बीच में कोई कॉम्पोजिशन ले रहे हैं तो उस कॉम्पोजिशन पे क्या होगा, हमारा vapour pressure आएगा, हमारा सॉल्यूशन का आएगा वो, ठीक है। जो सॉल्यूशन का vapour pressure होगा वो हमेशा क्या होगा, सॉल्वेंट से या फिर प्योर लिक्विड से क्या होगा, वो कम होगा। Clear. So this is all about Raoult's law for non volatile solute या फिर relative lowering in vapour pressure या फिर हमारी फर्स्ट colligative properties, ठीक है। तो पहले तो आपको ये आ, आ, करना है। अगर आपने इससे पहले वाली वीडियोस नहीं देखी है Raoult's law for volatile solute, वो वो करोगे तभी आपको ये उससे आप रिलेट कर पाओगे। तो अगर आपने वो वीडियो देखा तो सबसे पहले जाके वो वीडियो देखो, क्लियर। और नेक्स्ट लेक्चर में हम इसके क्या करेंगे, इसके क्वेश्चंस करेंगे इसके बेस पे। Okay, thank you, that's all from my side.